आज मैं बहुत उत्साहित हूँ। ऐसे तो रोज ही रहते हैं, लेकिन ये श्लोक बहुत उत्साहवर्धन करने वाले हैं। इनको त्रिश्लोकी गीता कहा जाता है। क्या कहते हैं? त्रिश्लोकी गीता। ती, तीन तीन श्लोक का शास्त्र कहा जाता है। मतलब सारे वेदांत का जो सार है वो केवल तीन श्लोक में भगवान बोल रहे हैं। आपको याद हो कि पिछले श्लोक में अंत में भगवान ने कहा था कि वेद दे करके, वेदांत दे करके वह मुक्ति का भी सुविधा जीव को देते हैं। तो वेदांत का क्या ज्ञान है वह भगवान केवल तीन श्लोक में बोल रहे हैं। और इसको हम सार, उसको भी हम सार में बता रहे हैं, तीन श्लोक में हम क्या सीखने वाले हैं। बद्ध जीव के बारे में, हम सब लोग बद्ध जीव हैं। जो नित्य मुक्त जीव हैं, जो भगवान के धाम रहते में रहते उनके बारे में, और उन दोनों के स्वामी भगवान कृष्ण के बारे में। विषय क्लियर है? तीन विषय, बद्ध जीव, मुक्त जीव, नित्य मुक्त, और भगवान कृष्ण जो भगवान है, स्वामी है, ईश्वर है, उनके बारे में। और इसके अलावा और कुछ चर्चा वेदांत में है नहीं, ये समझ लेना चाहिए। तो ये तीन श्लोक करेंगे, हो सकता है थोड़ा क्लास लंबा हो, लेकिन हम थोड़ा सा फास्ट जाएँगे ताकि तीनों को कवर कर सकें। आप माइक लीजिए, माइक बोलिए। बहुत इंटरेस्टिंग है, और इसका, इन तीन श्लोकों को जानने का फायदा क्या होगा वो हम लोग कल चर्चा करेंगे, लेकिन बता देते हैं कि जो व्यक्ति इन तीन बातों को जानता है तो वह सब कुछ जानता है। कौन बोल रहे हैं? भगवान बोलेंगे, वो आपको कल सुनने को मिलेगा। और उसका प्रयास निष्फल कभी नहीं होगा, वह वह निश्चित रूप से भगवत प्राप्ति करेगा। तो मैं पहले श्रुति फल बोल दे रहा हूं ताकि आप लोगों को उत्साह रहे सुनने में। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है। प्रेम कृष्ण थोड़ा चेक करना, आवाज ठीक आ रही है नहीं? ओके, तो मेरे विषय बोले, द्वाविमौ पुरुषौ लोके
द्वौ इमौ पुरुषौ लोके
शरश्चाक्षर एव च
क्षरश्चाक्षर एव च।
शरः सर्वाणि भूतानि
क्षर सर्वाणि भूतानि
कूटस्थः कूटस्थोऽक्षर उच्यते।
कूटस्थोऽक्षरुच्यते।
अब ये जो शब्द हैं संस्कृत के, इनको आपको बहुत ध्यानपूर्वक सुनना पड़ेगा। देखिए, यहाँ पे लिखा है लोके मतलब संसार में, ठीक है, और टीका में लिखा है लोके मतलब पुराण में, स्मृति ग्रंथ में। तो उसका अर्थ समझिएगा, ये आप भी आपको दो तीन बार शब्द आएगा, दो बार तो कम से कम आएगा, यहां आ रहा फिर अठारहवें में भी आएगा। देखिए, वेद सीधे भगवान से प्रकट हुए, उनके निश्वास से, और उसके आधार पर इस संसार में, इस जगत में ऋषि मुनियों ने पुराण आदि ग्रंथ लिखे थे, कहते हैं स्मृति ग्रंथ। तो यहां भगवान जब कह रहे हैं द्वाविमौ पुरुषौ लोके, इस लोक में, इस संसार में दो प्रकार के पुरुष जीव पाए जाते हैं।
शर च अक्षर एवचा, एक शर है जो परिवर्तनशील है और एक अक्षर है जो अपरिवर्तनशील है। अब एक प्रश्न खड़ा हो जाएगा कि इस जगत में हमें नित्य मुक्त जीव तो दिखते नहीं है, तो यहाँ पे लोके का अर्थ संसार नहीं है, ये, ये जगत नहीं है। संसार में जो पुराने ग्रंथ हैं उनमें मालूम चलता है। अभी आप टीका में देखेंगे, क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? संसार में, संसार के में जो ऋषि मुनियों ने लिखे हैं ग्रंथ, उनमें दो, इन दो प्रकार के जीवों का वर्णन हो रहा है। अखबार में वर्णन हो रहा है कभी कि नित्य मुक्त कौन है, नित्य नित्यबद्ध कौन है? तो लोके का अर्थ क्या है, अभी आप टीका में स्पष्ट देखिएगा, प्रभुपाद जी भी इसको अठारहवें में बताएँगे। लोके का अर्थ है जो वेद के ज्ञान को आलोक प्रदान करता है। समझ में आ रहा है? जैसे भी प्रभुपाद जी की टिप्पणी हमको जो श्लोक का अर्थ है उस पर प्रकाश डालती कि नहीं डालती, समझ में आता है ना और अधिक? तो इसलिए पुराण जो है वो वेद के ऊपर टीका है, इसलिए लोक का अर्थ आलोक देने वाला, प्रकाश देने वाला। तो लोक के मतलब पुराणों में, स्मृति ग्रंथों में दो प्रकार के जीवों का वर्णन है। एक है शर, शर मतलब परिवर्तनशील, मतलब <clears throat> अब आप कहोगे नहीं जीव तो कभी परिवर्तित नहीं होता है, तो आप शर क्यों कह रहे हैं? तो शर कहने का अर्थ है कि उसका जो भौतिक शरीर है वह परिवर्तित होता है, इस कारण से उसको शर कहते हैं। क्यों कहते हैं शर? क्या नाम है? उद्धव द्वारकाधीश प्रभु, माइक दीजिए प्रभु जी को। एब्सेंट माइंडेड कोई नहीं रह सकता है, ये समझा के मानूँगा श्लोक। यस,
उसका जो भौतिक शरीर होता है वो परिवर्तनशील होता है।
ओके, आप शर हैं, माइक पे बताओ।
जी हाँ।
मैं शर हूं, हमारे कृष्णा प्रभु शर, शर हैं, अनुपम कृष्णा, मेरी माता जी क्यों शर हैं?
जी हाँ। सब लोग। जी। जी। क्योंकि सब परिवर्तनशील है। परिवर्तन होते हैं मतलब जो भौतिक शरीर है
कौन परिवर्तन हो रहा है? क्लियर? ठीक। उसके बाद कह रहे हैं अक्षर। अक्षर मतलब बड़ा स्पष्ट है, जिसका शर चेंज नहीं होता। फिर माइक पकड़िए। श्रीदामा सखा जो कृष्ण के सखा हैं वो शर हैं कि अक्षर हैं?
अक्षर है।
अक्षर हैं। और लेट्स यशोदा मैया अक्षर है कि शर है? तो बहुत इजी प्रश्न कर रहा हूं, क्यों अक्षर है बताइए?
क्योंकि वो भगवान के संग में है आध्यात्मिक है आध्यात्मिक आध्यात्मिक है।
ये उत्तर नहीं है, ये उत्तर नहीं है कि भगवान के संग में रहते हैं। उत्तर ये है कि उनके चिन्मय जगत में आध्यात्मिक शरीर से, शरीर कहें अगर तो शरीर को धारण किए जो कभी परिवर्तित नहीं होता।
हाँ।
क्लियर समझ में आ रहा है? ये दो समझ में आ रहा है शब्दों का अर्थ। अब इसको देखिए भगवान क्या कह रहे हैं, शरह सर्वाणी भूतानी, इस जगत में जितने भी जीव हैं वो शर हैं। क्यों शर हैं? शर या छर जो भी कहिए, छर हैं, क्योंकि हम सबका शरीर परिवर्तित हो रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ये पहले समझना चाहिए कि मैं बद्ध हूं, मैं कोई हीरो नहीं हूं, मैं बद्ध अवस्था में हूं और मेरा शरीर परिवर्तित हो रहा है। ठीक है। कूटस्थ कूटस्थ अक्षर उच्चते। कूटस्थ का मतलब होता है जो अपरिवर्तनशील है, और अक्षर का मतलब हुआ नित्य मुक्त जीव।
ये समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रही? कूटस्थ का मतलब अपरिवर्तनशील। तो शरह सर्वाणी भूतानी का अर्थ हुआ कि जो इस जगत में बद्ध जीव हैं, वह शर कहलाते हैं क्योंकि उनका शरीर परिवर्तित हो रहा है। और आध्यात्मिक जगत में जो भगवान के नित्य मुक्त पार्षद हैं, वह कूटस्थ हैं, वो एक से ही रहते हैं। जैसे यशोदा मैया अनादिकाल से हैं, वो वैसे ही रहती हैं। जैसे अन्य भगवान के पार्षद हैं, वे नित्य रूप से वैसे ही रहते हैं। आशु तो समझ में आ रहा है? आप क्षर हैं कि अक्षर हैं? क्षर हैं। क्यों क्या क्षर? क्योंकि आपका शरीर इस समय हाँ बहुत ही शरीर परिवर्तित हो रहा है। ठीक? ओके। तो ये कहाँ वर्णन है? लोके। लोके का अर्थ है पुराणों में, स्मृति ग्रंथों में। एक बार इसको पढ़ ज़रूर लीजिएगा बाद में तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक ही अर्थ है तो वही बता, उसके गुणों को क्लियर कर रहे हैं भगवान। कूटस्थ का मतलब है कि वो एक रस रहते हैं, उनका उनका कभी ज्ञान में नहीं पढ़ते वो। ठीक है। इसी को आप चैतन्य चरितामृत में भी पढ़ेंगे, नित्यबद्ध और नित्य सिद्ध। तो नित्यबद्ध हो गए शरजीव जो हमेशा से भौतिक जगत में है, और नित्य सिद्ध जीव हो गए जो भगवान के आध्यात्मिक ध्यान में रहते हैं, हमेशा बसे रहते हैं। क्लियर। आप लोग के मन में एक प्रश्न ज़रूर आ सक रहा होगा, अगर शायद आ रहा हो कि भाई ये सब जान करके हम हम सिद्ध हो जाएँगे, ऐसा कैसे? ये प्रश्न आ रहा है मन में। अभी हमने क्लास के पहले बताया था कि ये सब ज्ञान सीख लेंगे, नित्यबद्ध और नित्य सिद्ध, तो हमारे प्रयास सफल हो जाएँगे, हमारा जीवन सफल हो जाएगा। ये भी आपने उन्नीसवें श्लोक में आप पढ़ लेना, उसमें लिखा हुआ है उन्नीस बीस में। देखिए होगा ये कि जब हम समझेंगे कि हम बद्ध हैं और हम ये समझेंगे कि नित्य मुक्त जीव हैं, तो हम क्या करेंगे? प्रयास करेंगे नित्य मुक्त जीव बनने का, भगवान में मिल जाने का प्रयास नहीं करेंगे। साध्य क्लियर हो जाएगा कि हमें करना क्या है, और उसके लिए आप जानते हो भगवान की भक्ति करनी है। भगवान की भक्ति करेंगे तो सिद्ध हो जाएगा। क्या ये सब इक्वेशन समझ में आ रही है? ठीक है। जीव दो प्रकार के हैं, च्युत तथा अच्युत। भौतिक जगत में प्रत्येक जीव च्युत या शर होता है और आध्यात्मिक जगत में प्रत्येक जीव अच्युत कहलाता है। एक उसको और अच्छे तरह से समझ सकते हैं। च्युत मतलब जो अपने संबंध को भगवान से, भगवान से अपने संबंध को भूल गया है, और अच्युत मतलब जो अपने संबंध को भगवान से कभी नहीं भूला है। चैतन्य चरितामृत में इसका वर्णन आता है, भुंजे सेवा सुख। ये जितने उनको पारिश, उनको पार्षद कहा जाता है, और वह भगवान की सेवा का सुख नित्य ही भोगते हैं। इंजॉयमेंट को मना नहीं किया जा रहा है, लेकिन सेवा का सुख भोगना चाहिए, इंद्रिय तृप्ति का दुख नहीं भोगना चाहिए। तो जो भौतिक जीव है वो क्या कर रहे हैं? इंद्रिय तृप्ति का दुख भोग रहे हैं। और जो आध्यात्मिक जीव है वो क्या कर रहे हैं? कृष्ण की सेवा का सुख अनुभव कर रहे हैं। ये सब बातें समझ में आ रही है मुझे प्रभु? तो सुन करके क्या करना है आपको? मन में क्या विचार आ रहा है?
हाँ, मन में ये विचार आ रहा है स्वाभाविक कि अच्छा होगा, अच्छा होता कि मैं भगवान का पार्षद बन जाता और शाश्वत काल के लिए सुख भोगता। क्या ये विचार नहीं आ रहा मन में? स्वाभाविक सी बात है, ये बात है। गीता भूषण टीका। भगवान कृष्ण अब वेदों के उस अर्थ का सार को सार रूप में प्रस्तुत करेंगे जो श्रीला बादरायण ऋषि के द्वारा दिया गया था। ये लिंक आप लोगों को समझ में आ रहा है? हम लोगों ने कल सुना था ना, वेदेश्च सर्वे अहम एवं वेद्यो वेदांत कृत वेद विदेव चाहम। तो भगवान ने कहा कि वेद का अर्थ वेदांत के रूप में मैंने प्रस्तुत किया और उसकी रचना करने वाला मैं हूं। ये कल सुने थे आप लोग। तो अब वेदांत का क्या ज्ञान है जो भगवान जानते हैं, जिसको भगवान ने प्रेजेंट किया है, उसको भगवान इन तीन श्लोकों में बोल रहे हैं। देख रहे हैं ब्यूटी भगवान की, ब्यूटी में नहीं, ब्यूटी नहीं, ब्रिलियंस। ब्रिलियंस को हिंदी में क्या कहेंगे? हाँ, जो भी कहते हैं, समझते हैं आप ब्रिलियंस भगवान की, कि तीन श्लोक में पूरा वेदांत को आप, आपके सामने प्रस्तुत कर दिया और इतना आसान कर दिया कि हम समझ सकते हैं। <coughs> परम पूज्य राधा गोविंद महाराज कह रहे थे कि कुछ लोगों को ज्ञान नहीं होता है, बोलना आता है, और कुछ लोगों को बोलना आता है, नहीं सॉरी, ज्ञान होता है लेकिन बोलना नहीं आता। ये, ये पहला वाला क्या बोला था? बोलना आता है लेकिन ज्ञान नहीं होता है, ठीक है। और कुछ लोगों को ज्ञान होता है लेकिन बोलना नहीं आता, होता ना, पढ़ा नहीं पाते ठीक से। लेकिन भगवान के संग इतना सुंदर है कि सारा ज्ञान उनके पास है और क्या बोलना है जिससे जीव ठीक ठीक समझ जाए, उनको परफेक्ट आता है। अब आपको मैं, हमारे पास वेदांत सूत्र रखा हुआ है, आप पढ़ने बैठिए, माइंड फ्यूज हो जाएगा कि वो बोलना क्या चाहते हैं। बहुत कठिन है एक्चुअली, बहुत कठिन। मैं दो तीन बार प्रयास किया, फिर उसका अगले जन्म के लिए छोड़ देता हूँ। <laughs> बहुत मुश्किल होता है समझने में। लेकिन वेदांत का सार भगवान कृष्ण तीन श्लोक में बोलते हैं जो बिल्कुल एक बार में समझ में आता है। समझ में आ रहा है ना कि मैं बद्ध हूं, मुक्त जीव हैं और कृष्ण दोनों के स्वामी हैं। कितना इजी है। <coughs> चलिए आगे सुनते हैं। लोक शब्द हमने हाईलाइट किया हुआ है। लोक शब्द का अर्थ है जिसके द्वारा सत्य का अनुभव किया जाए, इसलिए लोक शब्द का यहाँ पे अर्थ वेद से है। वेद में दो प्रकार के पुरुषों का वर्णन है। दो कौन है? एक शर है, अर्थात जो अनेक परिवर्तनों से गुजरते हैं क्योंकि उनके शरीर नश्वर होते हैं। ये क्लियर समझ लीजिए, शर का अर्थ यह नहीं है कि जीव में परिवर्तन आता है। क्या ये अर्थ है? क्योंकि उसको हम लोग पहले गीता में सुन चुके हैं, जीवात्मा में कभी परिवर्तन नहीं आता है। तो फिर शर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि शरीर परिवर्तित हो रहा है। वेरी गुड, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं ताकि वो बातें थोड़ा सा घुस जाए मन में। आप लोगों से अनुरोध है कि क्लास में समय से आइए, अगर समय से नहीं आएंगे तो पकड़ में नहीं आएगा कि बात क्या बोल रहे हैं, क्योंकि लिंक मैं सबसे पहले बताता हूं और लिंक का छूट जाएगा तो फिर उतना रुचि नहीं आएगी और कहानी नहीं सुनाई जाएगी। यह भौतिक जगत के संसर्ग के कारण बंद हुआ है। ये लाइन समझ में आती है आपको? जीव इस जगत का भोग करना चाहता है, उसको शरीर दिया जाता है और यह शरीर लगातार परिवर्तनशील है, इस कारण से जीव को, बद्ध जीव को शर कहा जाता है। विजय प्रभु बताइए, जीव को शर क्यों कहा जाता है?
मुझे पता है कुछ लोग पीछे क्यों बैठते थे कि माइक वहां ना पहुंचे और प्रश्न ना किया जाए। ठीक है, वो मुझे पता है, हम भी पढ़ चुके हैं कॉलेज में। <laughs> यस, हाँ,
क्योंकि प्रभु जी हमारे पास भौतिक जो शरीर है प्रभु जी, जो भौतिक शरीर है ना प्रभु जी, ये परिवर्तन होता रहता है,
थोड़ा जोर से बोलो। हाँ, गुड। यानी कि हमारा भौतिक शरीर परिवर्तित लगातार हो रहा है, इसलिए शर्त कह रहे हैं। और हमें क्यों प्राप्त हुआ भौतिक शरीर?
क्योंकि हमारी भोग की इच्छा है।
वेरी गुड, ठीक। अक्षर अर्थात दूसरे वे हैं जो अनश्वर शरीर होने के कारण एक ही अवस्था में रहते हैं। समझ में आपको? एक ऐसा शरीर जिसमें कभी <clears throat> खांसी नहीं होगी, कभी कोई बुखार नहीं होगा, कभी पेट दर्द नहीं होगा, कभी भी नहीं। और ऐसा नहीं कि हम लोग भावुकता में बोल रहे हैं, सामने गीता है आपके सामने, और इस पर सभी का अधिकार है, भगवान के धाम सभी जा सकते हैं। तो कैसा शरीर प्राप्त होगा आकाश आपको वहां पे? अच्छा, उसमें कौन कौन से तत्व होंगे? पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश में से कौन सा तत्व? कोई भी नहीं होगा। तो कौन से तत्व होंगे उसमें? सच्चिदानंद शरीर होगा। ठीक है, तो क्योंकि सत है, शाश्वत है, ज्ञानमय है, आनंदमय, इसलिए शरीर वहां पे परिवर्तन करने की कोई आवश्यकता नहीं, चेंज नहीं होता। एकदम स्पष्ट टीका है। उनका इस भौतिक, उनका इस भौतिक जगत से कोई संबंध नहीं होता, इसलिए वे मुक्त रहते हैं। इस बात को आप जरूर ध्यान रखना, क्योंकि ये बात अभी अगले श्लोक में आएगी। नित्य मुक्त जीवों का बहुत, चाहे कितने शक्तिशाली हों, इस भौतिक जगत से कोई संबंध नहीं है। वो कभी नहीं भोगते इसको, भोगने के बारे में सोचते ही नहीं है। कोई उनके मन में कभी आता ही नहीं है कि हमें जी, हमें इस जगत का भोग करना है। ठीक, इसलिए बोल रहे हैं। उन दोनों का आगे वर्णन हो रहा है। अब देखिए, आज ही एक व्यक्ति ने प्रश्न किया कि ब्रह्मा जी का शरीर भौतिक है कि आध्यात्मिक? सामने शर शब्द से ब्रह्मा जी से लेकर सभी अचर प्राणी तक इंगित होते हैं। ब्रह्मा जी मतलब एकदम टॉप पे ब्रह्मा जी ले लीजिए और नीचे चींटी तक कहीं और जेटा छोटा प्राणी ले लीजिए, सबका शरीर परिवर्तन है, शील है। मैंने आपको याद हो 15.1 में आया था कि ब्रह्मा जी का शरीर बुद्धि से बना है। तो एक व्यक्ति ने प्रश्न किया, किसकी बुद्धि से बना है? <laughs> हमने कहा किसकी बुद्धि से बना है, ये नहीं है कि किसी ने बनाया है, वो बुद्धि के तत्व, बुद्धि तत्व से बना हुआ है। तो फिर उन्होंने प्रश्न किया कि ये आध्यात्मिक है कि भौतिक है? तो अब क्या उत्तर है? भौतिक है। समझ रहे हैं? इस जगत में हर व्यक्ति का शरीर भौतिक है। मैं फिर से रिपीट करूंगा, नारद जी ने प्रश्न किया था, क्या भगवान विष्णु केवल बड़े हैं? मेरी बात समझ में आ रही है? जैसे मेरे पिता का शरीर भौतिक है, उनके पिता का शरीर भौतिक है, तो क्या केवल नारायण भगवान बड़े हैं और उनका शरीर भौतिक है? तो क्या उत्तर था? ना। ब्रह्मा जी से लेकर जितने लोग भी आ रहे हैं उनका सबका शरीर भौतिक है, लेकिन भगवान से जो ब्रह्मा जी आ रहे हैं उनका तो भगवान जो है वो, वो चिन्मय है। अभी मैं कल ही रिसर्च कर रहा था जैन धर्म के उसमें, तो उनके हिसाब से उनका ये आर्गुमेंट है कि जो भगवान पूरी तरह स्पिरिचुअल हैं वो भौतिक जगत को कैसे निर्माण कर सकते हैं, इसलिए भगवान है नहीं। कितना सुंदर लॉजिक है ना, कटाक्ष में बोल रहा हूं।
भगवान स्पिरिचुअल है और ये जगत मटेरियल है, भगवान से कैसे आ सकता है? इसलिए भगवान को गायब कर दो, भगवान है नहीं। और यही सब बातें अभी आप सोलह अध्याय में सीखने जाने वाले हैं, ये सब असुरी विचार है। <coughs> तो भगवान सब कुछ कर सकते हैं। He can convert matter to spirit spirit to matter everything he can do तो समझ में आ रहा है, ब्रह्मा जी पर्यंत जिन लोगों का भी शरीर है, वह सब भौतिक शरीर है। देखिए सब चीज़ हमें सुनना क्यों ज़रूरी है? क्यों? क्योंकि हम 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 पूरे टाइम नहीं सोचते रहते कि हम ये शरीर हैं। हमारी जो आइडेंटिटी है फॉल्स पहचान जो है, हमारी झूठी पहचान, वो इस शरीर में रूटेड रहती है मतलब चिपकी रहती है। हम बस यही सोच रहे हैं हम ये शरीर हैं। तो इसलिए सुनना पड़ेगा कि हम बीमार हैं, हम वृद्धावस्था में हैं और हमारी स्वस्थ अवस्था है नित्य मुक्त अवस्था। वहाँ ठीक होकर पहुँचना है। ये शरीर हमेशा नहीं रहेगा। हाँ? आचार्य कौन है? अच्छा ये प्रश्न है कि आचार्यगण क्षण है, क्षर है कि अक्षर? देखिए, वह अपने संबंध को, भले ही उनका लगता है कि शरीर परिवर्तित हो रहा है, लेकिन हमें ध्यान देना चाहिए कि वह अपने संबंध को भगवान कृष्ण से कभी नहीं भूलते। एक और अच्छा उन्होंने प्रश्न कर दिया है, ये मेरे मन में ऑलरेडी बात आ रही थी कि ये बात आ ना जाए। जो क्षर जीव है, वह जगत का भोग करना चाहता है। ये भी तो सीखा था हमने अभी अभी सीखा था कि नहीं? कि आचार्यगण जब यहाँ पे आते हैं तो क्या वो भोग करना चाहते हैं? और अब आपको मैं कुछ और बोलूँगा तो दिमाग से बाउंस हो जाएगा, लेकिन मैं बोल दे रहा हूँ। स्वयं श्रीमन चैतन्य महाप्रभु, स्वयं सनातन गोस्वामी पाद को बोलते हैं। आप जानते हो सनातन गोस्वामी पाद के फोड़े हो जाते हैं। अब आप सोच रहे हो, अरे देखो भौतिक शरीर है, देखो फोड़े हो रहे फोड़े हो रहे हैं। और महाप्रभु एकदम स्पष्ट लिखा है चैतन्य चरितामृत में, उनको आलिंगन करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा शरीर पूरी तरह से सच्चिदानंद है। भैया भगवान की माया समझ में नहीं आती, एकदम समझ में नहीं आती। आप कहेंगे देखो फोड़ निकल रहा है, भौतिक शरीर है, लेकिन स्वयं आपको मैं श्लोक दिखाऊँगा, एकदम चैतन्य चरितामृत में भगवान चैतन्य महाप्रभु स्वयं बोले तुम्हारा शरीर पूरी तरह चिन्मय है। तो आचार्य गुणों की बात आप समझ नहीं सकते बिल्कुल भी। नरोत्तम दास ठाकुर जी कैसे अप्रकट हुए? पहले उनको सामान्य तरह से शरीर छोड़ दिया, उनका शरीर जला रहे थे, उसके बाद वो गोलोक पहुँच गए, तो यहाँ लोग निंदा कर रहे, देखो शूद्र होकर ब्राह्मणों को दीक्षा दे रहा था, फिर वापस आके खड़े हो गए सामने। अब क्या बोलेंगे, आचार्य गण का कुछ आप समझ ही नहीं सकते, उनकी भी लीला समझना बड़ा मुश्किल है। और फिर बाद में वो गए, गंगा जी में गए थे ना, गंगा जी में गए और दूध बन गया शरीर उनका, पद्मा नदी है। <coughs> ऐसे ही मध्वाचार्य जी उनके ऊपर फूल गिरने लगे, गायब हो गए। रामानुजाचार्य जी का दिव्य जो वपु है उसमें भी अभी नाखून बढ़ रहे हैं और शायद बाल भी बढ़ रहे हैं। तो आचार्य गणों जैसे हम भगवान कृष्ण को नहीं समझ सकते, ऐसे हम नित्य पार्षदों को भी नहीं समझ सकते हैं। लेकिन ये एकदम स्पष्ट है कि नित्य पार्षदों का भी, जैसे अर्जुन जब यहाँ पे आ रहे हैं, अर्जुन जो शरीर का शरीर है वह दिव्य है, युधिष्ठिर महाराज का शरीर दिव्य है, लेकिन वो इस जगत में जब आते हैं तो ऐसा प्रस्तुत होता है कि वो लगता है कि भौतिक शरीर लेके चल रहे हैं।
ये बड़ा <laughs> अच्छा प्रश्न था। मैं, मैं इसको अवॉइड कर रहा था क्योंकि थोड़ा सा हाई फाई बात हो जाएगी, लेकिन अच्छा प्रश्न कर दिया तो हम उत्तर दे रहे हैं इस प्रकार से। भौतिक बुद्धि से हम नहीं समझ सकते। अब प्रभुपाद जी बोल रहे हैं कि एक मिनट शिष्य को कि तुम यहाँ मंदिर बना रहे हो और कृष्ण तुम्हारे लिए गोलोक मंदिर में बना रहे हैं, मैं देख सकता हूँ। हम देख सकते हैं कुछ? तो इसलिए आप एक बार प्रभुपाद जी अफ्रीका में कहीं जा रहे थे तो वहां पे येलो फीवर हुआ था, तो शिष्य को डर लग रहा था कुछ आप क्या कहते हैं उसको, वैक्सीन ले लीजिए। प्रभु कहते हैं मेरा शरीर चिन्मय है, मुझे फीवर नहीं हो सकता। तो आप कहेंगे अरे प्रभुपाद जी को तो फीवर भी था ही था। वह उनका पास टाइम है। शुद्ध भक्त जब बीमार होते हैं तो इसीलिए बीमार होते हैं कि उनके जो डिसाइपल्स हैं उनको सेवा करने का मौका मिले। भैया बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक है ये, बहुत खतरनाक। शुद्ध भक्तों का आप कुछ नहीं कह सकते, स्पेशली आचार्यों का, वो क्या कैसे कर रहे हैं बड़ा मुश्किल है। जैसे भगवान की लीला एकदम गुह्य है, ऐसे ही महान भक्तों के लिए वो अपनी इच्छा से आते हैं, अपनी इच्छा से जाते हैं। फिर भी बहुत अच्छा प्रश्न था। तो ये ध्यान रखना पड़ेगा कि क्षर जीव क्यों क्षर है, क्योंकि वो भोग करना चाहता है, भगवान से अपने संबंध को भूला रहता है। प्रभुपाद जी का फेमस स्टेटमेंट है, ऐसा कोई समय मुझे याद नहीं कि मैंने कृष्ण को भूला हो। सुने है ना ये बात? तो वो आप कल्पना भी नहीं कर सकते। हाँ प्रभु, क्षर का मतलब क्या होता है? सारे सारे नित्य मुक्त जीव आ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, आइए आइए, स्वागत। ठीक है, आप लोग बाद में सुन लेना रिकॉर्डिंग, कोई दिक्कत नहीं। कहाँ थे हम लोग? अक्षर पे पहुंच गए थे। हाँ, तो उनका इस भौतिक जगत से कोई संबंध नहीं, भोग कोई इच्छा कोई होती नहीं। इन दोनों का आगे वर्णन हो रहा है। क्षर शब्द से ब्रह्मा जी से लेकर आज पढ़ चुके, कूटस्थ अर्थात अक्षर जीव सदा एक ही अवस्था अर्थात नित्य मुक्त अवस्था में रहते हैं। मतलब अब कितनी सुंदर बात है, अगर थोड़ा सा विचार कर ले। एक बार आपको वो आध्यात्मिक शरीर प्राप्त हो गया तो हमेशा हमेशा के लिए सारी कठिनाई समाप्त। और प्रभुपाद ने कितना आसान कर दिया, सोलह माला का जप करो, चार नियम का, मैं रोज ही बोलता, सोलह माला का जप करो, चार नियम का पालन करो और तुमको मृत्यु के बाद भगवान का धाम मिल जाएगा। बहुत अद्भुत है। मैंने पहले ही बताया था आपको कि वैकुंठ पहुंच करके सारी शक्तियां, सिद्धियां, आध्यात्मिक सिद्धियां, सब कुछ अपने आप प्राप्त हो जाता है, कुछ प्रयास नहीं करना होता। संपूर्ण जीव समूह को एक वचन से इस श्लोक में कहा जा रहा है, परंतु पहले के श्लोकों में इनको बहुवचन से इंगित किया गया था। बहवो ज्ञान तपसा और इदम ज्ञानम उपाश्रिता। इसका मतलब क्या है? <coughs> देखिए यहाँ कह रहे हैं कि दो प्रकार के जीव होते हैं, क्षर और अक्ष, अक्षर, एक वचन में। तो कह अच्छा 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 अच्छा, मतलब एक ही जीव है जो बहुत सारे भौतिक जीवों, बहुत सारे बद्ध जीवों के रूप में, ये कहना चाहते हैं।
ये नहीं है इसका अर्थ। यहाँ पे एक समूह लिया जा रहा है, समझ रहे ना? बद्ध जीव, सारे बद्ध जीवों को जो कि वेस्ट इंडिविजुअल हैं, उनको एक साथ सर, शर कहा जा रहा है। आकाश समझ में आ रहा है मेरी बात? हम सब लोग यहाँ बैठे हैं कि नहीं बैठे हैं? मान को चलो 20, 10, 20, 15, 20 भक्त बैठे हैं, कुछ लोग ऑनलाइन सुन रहे हैं, तो सब लोग क्षर हैं कि नहीं इस समय? लेकिन क्या सब लोग एक व्यक्ति हैं कि नहीं? तो अगर बोला जाए कि हम सब बद्ध जीव गीता सुन रहे हैं तो सही है कि नहीं? तो समूह में लेके चलेंगे तो बद्ध जीव एक शब्द आएगा, हम सब बद्ध जीव गीता सुन रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये समझना चाहिए कि हर व्यक्ति एक व्यक्ति इंडिविजुअली बद्ध जीव है। ये नहीं सोचना चाहिए कि एक आत्मा बहुत सारे जीवों के रूप में हो गई है। ये बात अभी सोलहवें अध्याय में लीजिएगा, बहुत बड़ी फिलोसफी चलती रहती कि एक ही आत्मा बहुत सारे जीव के रूप में है, जब उसकी अविद्या नष्ट हो जाएगी तो फिर एक आत्मा बन जाएगी। तो यहाँ पे क्या कहा है भगवान गीता में 4.10 में कहते हैं, बहवो ज्ञान तपसा पूता मद भावम आगतः। बहुत सारे जीव इस दिव्य ज्ञान की तपस्या से शुद्ध होकर के मेरे पास आए हैं। समझ रहे हैं? इसका मतलब है कि जीव बहुवचन में बहुत सारे जीव होते हैं, एक जीव नहीं है जो बहुत सारे रूप में परिणत हो रहा है। इसकी व्याख्या हमने पहले भी किए थे, तो अगर याद हो तो। और इदम ज्ञान उपाश्रिता चौदहवें हमने में सुना था कि इस ज्ञान का आश्रय लेकर के बहुत सारे जीव भगवान के पास पहुँचे हैं। तो बहुत सारे जीव का मतलब पहुँचे का मतलब क्या है? वहाँ जाकर भी हम इंडिविजुअल एक व्यक्ति के रूप में रहते हैं। ये बात समझते होंगे तो कई बार व्याख्या कर चुके हैं। देखिए, मायावादी लोग ना कुछ भी पकड़ेंगे उसको घुमा फिरा करके अपनी फिलोसफी देना चाहते। भगवत गीता एकदम स्पष्ट है, इसे घुमा फिरा करके कुछ ऐसा प्रस्तुत करना चाहेंगे जो समझ में भी नहीं आएगा। और सोलहवें अध्याय में आप देखिएगा 16.5 या 6 में ऐसे ऐसी फिलोसफी है जो कुछ समझ में नहीं आती क्या कहना चाहते हो। उसकी व्याख्या वहीं पे करेंगे। तात्पर्य, जैसा कि पहले बताया जा चुका है, भगवान ने अपने व्यासदेव अवतार में ब्रह्म सूत्र का संकलन किया। भगवान ने यहाँ पर वेदांत सूत्र की विषय वस्तु का सार संक्षेप दिया है। ये तो भी बताया था मैंने आपको। क्या सार संक्षेप है? बद्ध जीव, मुक्त जीव और इन दोनों के स्वामी भगवान कृष्ण के वर्णन। उनका कहना है कि जीव जिनकी संख्या अनंत है, दो श्रेणियों में विभाजित किए जा सकते हैं, च्युत यानी क्षर तथा अच्युत यानी अक्षर। च्युत की क्या व्याख्या की गई थी? हाँ, जो अपने संबंध को भगवान से भूला है। अच्युत की मतलब क्या है आशुतोष? यस, जो हमेशा भगवान से अपने संबंध को याद रखता है। ठीक। जीव भगवान के सनातन पृथक पृथकीकृत अंश यानी विभिन्नांश हैं। इसका अर्थ आप जानते हैं, इसका अर्थ है कि जीव ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि भगवान से कभी क्रिएट हुआ है। वो हमेशा जीव का अस्तित्व रहता है, उसकी इंडिविजुअलिटी रहती है और भगवान भी व्यक्ति के रूप में रहते हैं, मध्यावस्था में भी और मुक्त अवस्था में भी। आप कहेंगे प्रभु जी कई बार क्यों रिपीट कर रहे हैं? क्योंकि इसके विपरीत बहुत सारे मत समाज में उपस्थित रहते हैं। जब उनका संसर्ग भौतिक जगत से होता है तो वे जीवभूत कहलाते हैं। स्पष्ट है, जब भोगने के लिए आते हैं तो उसको जीवभूत कहते हैं। यहाँ पर मैं बहुत तेज जा रहा हूँ या समझ समझ में आ रहा है? ये बहुत तेज जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर शरह सर्वाणी भूतानी पद प्रयुक्त हुआ है, जिसका अर्थ है कि जीव च्युत है, मतलब कि जो बद्ध जीव हैं, जो भगवान से अपने संबंध को भूले हैं। लेकिन जो जीव <clears throat> परमेश्वर से, अब बहुत ध्यानपूर्वक सुनिए, लेकिन जो जीव परमेश्वर से एकत्व स्थापित कर लेता है वे अच्युत कहलाते हैं। तो एकत्व का अर्थ क्या है? आ,
भगवान की
ऐसा करते हैं।
भगवान की हाँ बुद्धि और अपनी बुद्धि मतलब।
हाँ, यही बात है, उनकी अन्याभिलाषिता शून्य। वह एक व्यक्ति रहते हैं, लेकिन कृष्ण की सेवा से अतिरिक्त उनकी और कोई इच्छा नहीं रहती है। ये समझ में आ रहा है? ऐसा नहीं है कि वह अपना अस्तित्व खो देते हैं। पांडे जी समझ में आ रहा है? आकाश, क्या हम अपना अस्तित्व खो देते हैं? क्या हम भगवान से एक हो जाते हैं? हाँ हाँ, लेकिन एक किस दृष्टि से? इच्छा की दृष्टि से। कृष्ण चाहते हैं कि वह हम उनकी सेवा करें प्रेममय, और जीव भी प्रेममय सेवा करता है। तो एकत्व है, लेकिन एकत्व व्यक्तित्व का नहीं है, एकत्व सेवा का है, सेवा की इच्छा का, इच्छा का कहना चाहिए, सॉरी, इच्छा का। ये समझ में आता है ना बात? ये सब बातें बड़ी गोई हैं, प्रभुपाद की कृपा से हमको समझ में आ जा रही है, लेकिन ये बहुत गोई बातें हैं, पूछ लीजिएगा बाहर जाके किसी को, समझ में नहीं आती सब बात। एकत्व मतलब हाँ भगवान जाके मिलना, परमात्मा मिलना है, लीन हो जाना है, ये सब बातें चल रही है। एकत्व का अर्थ यह नहीं है कि उनकी अपनी निजी सत्ता नहीं है, बल्कि यह कि दोनों में भिन्नता नहीं है। वह दोनों ही सच्चिदानंद हो जाते हैं, मतलब भगवान तो हैं ही और जीव भी उसी प्रकार का देह प्राप्त करता है। आपको याद है, ब्रह्म होकर के ब्रह्म से देखता है, ब्रह्म से सुनता है, सब उसको आध्यात्मिक चिन्मय इंद्रियाँ प्राप्त हो जाती हैं। ये सब सृजन के प्रयोजन को मानते हैं, सॉरी वे सब सृजन के प्रयोजन को मानते हैं। निसंदेह आध्यात्मिक जगत में सृजन जैसी कोई वस्तु नहीं है, इसको हमने पीला करके दिखाया हुआ है। लेकिन चूँकि जैसा कि वेदांत सूत्र में कहा गया है, भगवान समस्त उद्भवों के स्रोत हैं, अतएव यहाँ पर इस विचारधारा की व्याख्या की गई। ये लाइन समझ में आ रही है? देखिए, जीव भगवान के साथ ही शाश्वत है, अनादि है, तो इसलिए जीव की सृष्टि की बात आप नहीं कर सकते हो। लेकिन क्योंकि जीव की सत्ता, एग्जिस्टेंस भगवान पे आश्रित है और सभी की, इसलिए बोला जाता है कि भगवान से आया है। लेकिन आप यह नहीं कह सकते कि किस समय जीव भगवान से आया है।
क्यों भैया, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है मेरी बात है? <clears throat> जीव शाश्वत है, भगवान शाश्वत है। तो आप ये नहीं कह सकते कि जीव की सृष्टि भगवान कर रहे हैं, लेकिन यहाँ समझाने के लिए इस भाषा का उपयोग किया जाता है कि भगवान से जीव आया है। समझ में आ रहा है ना बात? यस। <clears throat> भगवान श्री कृष्ण के कथानुसार जीवों की दो श्रेणियाँ हैं। वेदों में इसके प्रमाण मिलते हैं, अतएव उसमें संदेह करने का प्रश्न ही नहीं उठता। कितनी सुंदर बात यहाँ बोल रहे हैं। ये बात आप लोग जो लोग नए हैं उनको समझना होगा कि वेद की वाणी क्या कहते हैं उसको, अपौरुषेय है। और एक और शब्द यूज करते हैं, इनफॉलिबल, क्या कहते हैं, ये कहते हैं क्या, अच्युत है। मतलब वो जो ज्ञान दिया जा रहा है वह हम अपनी इंद्रियों से इस समय वेरीफाई नहीं कर सकते। बहुत सारी बातें हम जो वेरीफाई नहीं कर सकते। मान लीजिए आध्यात्मिक जगत के बारे में है, तो एक बार मैं प्रवचन कर रहा था तो फेसबुक में कोई बात नहीं प्रश्न किया, गुरु जी स्वामी जी आपने आध्यात्मिक जगत देखा है? तो ये सब प्रश्न बड़े गलत हैं। ये दिखा रहा है कि उनका वेद पे, पुराण पे विश्वास नहीं है। और विश्वास इसलिए नहीं है क्योंकि हृदय अशुद्ध है, हृदय में कुछ पाप है, इस कारण से वेद भगवत गीता में विश्वास नहीं है। तो वेद की बात को हमको यथावत स्वीकार करना पड़ेगा, भले हम उसको अभी नहीं समझ पा रहे हैं। नहीं तो बताइए आध्यात्मिक जगत का क्या प्रमाण आप बता, बता पाएँगे? कोई बता सकता है आध्यात्मिक जगत है कि भगवान कृष्ण है या नहीं है? तो एक ही तरीका है वेद के द्वारा से हम लोग कहते हैं श्रुति प्रमाण। ये बातें समझते होंगे आप। <coughs> इसमें संदेह नहीं करना चाहिए। और जब जैसे व्यक्ति भक्ति करता है तो उसको हृदय जैसे जैसे शुद्ध हो जाता है, उसका शास्त्र पे और विश्वास हो जाता है। इस संसार में संघर्षरत सारे जीव मन तथा पाँच इंद्रियों से युक्त शरीर वाले हैं जो परिवर्तनशील हैं। और इसकी व्याख्या पहले के श्लोकों में हो चुकी है। मनःषष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षते, किस प्रकार से जीव इंद्रियों को घसीट रहा है एक शरीर से दूसरे शरीर में, जब उसकी मैं अभी नहीं व्याख्या कर रहा हूं। जब तक जीव बद्ध है तब तक उसका शरीर पदार्थ के संसर्ग से बदलता रहता है। क्योंकि पदार्थ बदलता रहता है इसलिए जीव बदलते प्रतीत होते हैं। ये लाइन समझ में आ रही है? कितना सुंदर प्रभुपाद बोलते हैं, बहुत बेसिक सा पॉइंट है। और हम लोग बोलते हैं, अरे एक भक्त बोल रहे मेरे को, आपका चेहरा सूजा हुआ दिख रहा है, आप कुछ गलत दवा तो नहीं खा रहे? या कोई कहता है आप तो बड़े कमजोर दिख रहे हैं। या जैसे रघुगुण महाराज जड़ भरत को बोलते हैं, जो वो पालकी नहीं उठा रहे होते हैं, हाँ भाई तुमने तो खाना नहीं खाया है, तुम तो बड़े कमजोर हो। जबकि वह शरीर से बहुत, मतलब क्या कहते हैं उसको, हष्ट-पुष्ट थे।
तो इस प्रकार से बाद में जड़ भरत जी उसको उसका उत्तर देते हैं, लेकिन समझना होगा कि जीव जो शरीर में है उसका इस परिवर्तन से कोई भी संबंध नहीं। इसको थ्योरी तो समझ में आ जाती है, लेकिन हम लोग उसको प्रैक्टिकल नहीं समझ पाते हैं। ना हम वृद्ध हो रहे हैं, ना हम बीमार हैं, ना कुछ भी है। ये केवल शरीर के परिवर्तन हैं जिनको हम अनुभव कर रहे हैं। आपका नाम क्या है? मैं भूल गया, मतलब जानता नहीं, क्या नाम प्रभु जी का? नहीं नहीं, आपका नाम तो जानता हूँ, सचिन ना? हाँ, विवेक। हाँ, तो ये विवेक हमारे पास होना चाहिए कि मेरा शरीर जो है वो परिवर्तित हो रहा है। जैसे अब आप, आप जितने ब्रह्मचारी हैं, आपकी थोड़ी दाढ़ी निकले तो आप देख सकते हैं कि दो तीन दिन पहले दाढ़ी नहीं थी। तो ये परिवर्तन शरीर का देखना चाहिए। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है जो हम बार बार अपने शरीर के परिवर्तनों को अपने पर इंपोज करना शुरू कर देते हैं कि हम मर गए या वो व्यक्ति मर गया। मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? This is very important line. और इसको हम रोक नहीं सकते। इसके लिए कितना प्रयास जगत में चल रहा है कि किसी तरह बुढ़ापे को रोक दें। वैसे रोक नहीं पाते, खाली डिस्प्लेस कर देते हैं। मान लो झुर्री यहाँ आती तो खींच के उसको इधर कर सकते हैं, लेकिन झुर्रियों को रोक नहीं सकते। नहीं रोक सकते कि नहीं? तो ये विचार करने वाली बात है। जो तो ये पदार्थ चेंज होता रहता है, लेकिन आध्यात्मिक जगत में शरीर पदार्थ से नहीं बना होता, अतएव उसमें परिवर्तन नहीं होता। स्पष्ट है, आध्यात्मिक शरीर में होता है। <coughs> भौतिक जगत में जीव छह परिवर्तनों से गुजरता है। जीव का मतलब क्या है यहाँ पे? जीव का मतलब है उसका शरीर, यस, वो उसको देख रहा है। जन्म, वृद्धि मतलब थोड़ा बढ़ना, अस्तित्व, प्रजनन, क्षय तथा विनाश। ये इन सब शब्दों का अर्थ समझते हैं। हमारा जन्म, हमारा मतलब शरीर का जन्म होता है, कुछ समय के लिए शरीर बढ़ता है, कुछ समय के लिए रहता है, बच्चे पैदा करता है, फिर उसका क्षय मतलब खत्म होने लगता है, फिर खत्म, फिर पूरी तरह से विनाश हो जाता है। ये बात बोल रहे हैं। ये भौतिक शरीर के परिवर्तन है, लेकिन आध्यात्मिक जगत में शरीर परिवर्तन नहीं होता। वहां ना जरा है, जरा का मतलब होता है बुढ़ापा, न जन्म और न मृत्यु। वे सब एक अवस्था में रहते हैं। एक अवस्था का अर्थ क्या है हमारे उद्धव द्वारकाधीश प्रभु बताइए, एक अवस्था का मतलब क्या है? एक अवस्था का मतलब क्या है?
एक जैसे रहना।
एक जैसे रहना। उसका मतलब अगर हम वहां पे आध्यात्मिक जगत में पांच साल के हैं तो कब तक पांच साल के रहेंगे?
हमेशा।
हमेशा। अरे बड़ा नहीं होऊंगा मैं,
अनादि का
अनादि नहीं, अनंत।
आपको हजम हो रहा है वजह बात कि अगर पाँच साल के हैं तो हमेशा पाँच साल के रहेंगे। विश्वास है इस बात पे आपको? चार कुमार तो है ही। कितना अमेजिंग होगा आपको। एक बार एक महाराज बोल रहे थे, मुझे मैं इसमें कौतूहल होता है, कृष्ण क्या करते होंगे? मतलब वहाँ पे जन्म लेने की लीला तो होती नहीं है, ऐसे मैंने सुना है। और उनको तो मेरे को आश्चर्य नहीं होता होगा। वैसे वहाँ पे एक बात मैंने पढ़ी थी बृहद भागवतामृत में कि पास टाइम रिपीट होता रहता है। एक पास टाइम होता है, फिर उसका, फिर उसको रिपीट कर देंगे और किसी को याद नहीं रहता कि पास टाइम हुआ है। खैर वो तो वहाँ जाके मालूम चलेगा क्या होने वाला है, कैसा है। अब आप वहीं पहुंचेंगे तो समझिएगा, जब पहुँच जाएँगे तो समझ में आ जाएगा। कृष्ण कृष्ण की जन्म लीला जहाँ तक मैं समझता हूँ केवल भौम वृंदावन में होते वहाँ पे नहीं होती है छोटी लीला, वहाँ पे किशोर अवस्था में रहते हैं। अद्भुत है वो। वे सब एक अवस्था में रहते हैं। शर सर्वाणी भूतानी, जो भी जीव आदि जीव ब्रह्मा से लेकर शूद्र चीटी तक भौतिक प्रकृति के संसर्ग में आता है, वे अपना शरीर बदलता है। ये तो स्पष्ट है। अतएव ये सब शर या च्युत हैं, किंतु आध्यात्मिक जगत में वे मुक्त जीव सदा एक अवस्था में रहते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या सीखा? लोक मतलब वेद, पुराण इत्यादि। इसमें दो जीवों का वर्णन है, एक क्षर है जो कि बद्ध जीव है, उनका शरीर परिवर्तित होता रहता है, और दूसरे अक्षर हैं जिनका शरीर परिवर्तित नहीं होता। लेकिन संसार का मतलब ये नहीं सोचना चाहिए कि अखबार में मालूम चलेगा, अखबार में कभी मालूम नहीं चलेगा नित्य नित्य मुक्त हो गया। हाँ, नित्य बद्धों की सारी कहानी तो लिखी रहेगी, लेकिन यह नहीं लिखा रहेगा कि ये नित्यबद्ध हैं। बहुत बड़े किसी मिनिस्टर का बहुत बड़ा व्याख्यान रख दिया जाएगा, लेकिन यह नहीं बताएगा कि ये फलाना साहब जो है ये बहुत बड़े मिनिस्टर हैं, नित्यबद्ध मिनिस्टर, ये कोई नहीं बोलेगा, उनको महान बताया जाएगा। लेकिन महान से महान व्यक्ति भी इस जगत में बद्ध है, बहिर्मुख है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रश्न है किसी डिवोटी का वहाँ पे? नहीं, ठीक है, ये समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे सत्रहवें श्लोक में भगवान भगवान का वर्णन करेंगे, अपना वर्णन करेंगे। आप किस बात को दे सकते हैं माइक? उत्तमः पुरुषस्त्वन्यः
उत्तमा पुरुषस्त्वन्या
परमात्मेत्य उदाहृतः
परमात्मेत्य उदाहृतः।
यो लोकत्रयमाविश्य
यो लोकत्रयमाविश्य
बिभर्ति अव्यय ईश्वरः।
बिभर्ति अव्यय ईश्वरः।
बहुत सुंदर श्लोक है। उत्तमः पुरुषस्तु अन्य, इन दोनों से उत्तम एक पुरुष है। पुरुष यहाँ पे एक वचन में है कि नहीं? पुरुषाणी इत्यादि तो शब्द नहीं आया है। उत्तमः पुरुषस्तु अन्या, लेकिन इन दोनों से, दोनों का मतलब क्या है विजय? क्षर और अक्षर, इन दोनों से उत्तम एक पुरुष है। उसे क्या कहते हैं? उदारता मतलब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? परमात्मे, परमात्मेति उदारता, उनको परमात्मा कहा जाता है। जो यानी यो मतलब जो, जो लोकत्रयम आविश्य, तीनों लोकों में प्रवेश करके, प्रवेश जानते हैं, उसी तरह आविश्य भगवान उसमें प्रवेश करते हैं, बिभर्ति उसका पालन कर रहे हैं। पालन कैसे कर रहे हैं उसकी व्याख्या की गई थी ना पहले। <coughs> सूर्य का प्रकाश दे रहे हैं, चंद्रमा का प्रकाश दे रहे हैं, अग्नि दे रहे हैं, सारे ब्रह्मांड को धारण किए, सब व्याख्या हो चुकी है। तो कौन कर रहे हैं? भगवान कर रहे हैं। अब ये प्रश्न मत कीजिएगा कि यहाँ तो परमात्मा के बारे में बात हो रही है, कृष्ण तो बोल नहीं रहे हैं। ये प्रश्न नहीं उठना चाहिए, क्योंकि भगवान ने पहले बोल दिया है अब गीता के पहले श्लोकों में, अहम आत्मा गुड़ाकेश सर्वभूता, ऐसे करके मैं ही आत्मा के रूप में, मैं परमात्मा के रूप में सभी के जीवों के हृदय में हूं। और अभी बोला था पंद्रहवें में, सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्ट, तो स्पष्ट है कि कौन परमात्मा है? भगवान कृष्ण, एकदम स्पष्ट है। और वो क्या कर रहे हैं? बिभर्ति। बिभर्ति का मतलब पूरे, पूरे विश्व का पालन कर रहे हैं। इसकी व्याख्या हो चुकी है। अव्यय, वह इनएग्जॉस्टेबल, वह अपरिवर्तनशील है, और एक अर्थ हुआ कि वह कभी समाप्त नहीं होते हैं। ईश्वर मतलब वह कंट्रोलर है। अब बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये बताइए कि क्या कोई बद्ध जीव, क्षर जीव इस जगत का पालन कर रहा है? क्या वह ईश्वर है? नहीं। तो यानी कि इस गुणों से, इन गुणों से सारे बद्ध जीव आउट हो गए। किसी भी बद्ध जीव को आप परमात्मा नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? कि कोई भी जीव जगत में प्रवेश करके जगत का पालन नहीं कर रहा है। क्या ये बात क्लियर हो रही है? बहुत सुंदर टीका है, मैं इसलिए बहुत खुश हुआ था सुनकर। अच्छा, और कोई व्यक्ति ये व्याख्या कर सकता है कि नहीं चलो बद्ध जीव अभी भगवान नहीं है, लेकिन वह जब मुक्त हो जाएगा, जब वह नित्य सिद्ध हो जाएगा, तब भगवान बन जाएगा। तो वह नहीं हो सकता, क्योंकि हमने पिछले श्लोक में सीखा कि नित्य मुक्त जीव तो कभी इस जगत का संग करते ही नहीं है। तो यहां क्या लिखा है? आवश्य प्रवेश कर रहे हैं। मेरी बातें समझ में आ रही हैं? क्या नित्य सिद्ध इस जगत में प्रवेश करके जगत का पालन करते हैं? कभी नहीं करते। उनका कोई जगत से मतलब ही नहीं है। अगर आप कहेंगे भाई आचार्यगण आते तो आचार्यगण तो एक मिशन पे आते हैं, प्रचार करके चले जाते हैं वापस। लेकिन जगत में प्रवेश करें, उसका पालन करें, उसे कंट्रोल करें, ऐसा उनका कोई, कोई काम नहीं है। तो इससे समझ में आ रहा है कि न तो नित्य सिद्ध जीव परमात्मा है और ना ही नित्यबद्ध परमात्मा है। ये क्लियर समझ में आ रहा है? ठीक। मेरा इंटरनेट अनस्टेबल हो गया, ये नित्यबद्ध इंटरनेट है।
और नेट इस पे चेक करिए, आवाज आ रही है कि नहीं? नहीं आ रही? अब आ रही है, अब हरा हो गया। तो अगर जिनको आवाज नहीं आई उसको फिर से बता दे रहा हूं कि हमने क्या पॉइंट अभी रिवाइज किया था कि नित्य बद्ध जीव जो हैं वो इस जगत का पालन नहीं कर रहे हैं, वो तो खुद ही बद्ध हैं, तो वह परमात्मा नहीं हो सकते। और नित्य मुक्त जीवों का इस जगत से कोई मतलब ही नहीं है, तो वह भी परमात्मा नहीं है। तो यानी परमात्मा जिनके बारे में बात हो रही है, जो दोनों नित्य बद्ध और नित्य मुक्त से श्रेष्ठ हैं, वो भगवान कृष्ण हैं। ठीक, उसको मैं भी टर्बो से ऑन कर सकते हैं, ऑन है, ठीक, लेट्स गो फॉरवर्ड। इन दोनों के अतिरिक्त एक परम पुरुष परमात्मा है जो साक्षात अविनाशी हैं और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके उनका पालन कर रहे हैं। गीता भूषण टीका, जिस कारण से उन दो प्रकार के जीवों का वर्णन हुआ उस कारण को इस श्लोक में कहा जा रहा है। क्या कारण है? भगवान को इन दोनों जीवों से अलग दिखाना, भगवान उनके स्वामी हैं। एक अन्य व्यक्ति है जो इन दोनों प्रकारों के जीवों से भिन्न है, वो व्यक्ति कौन है? सु-, सु-, सुमुदर, वो व्यक्ति कौन है? श्योर, ठीक है। इसी पे लोगों की बड़ी, हम लोग लखनऊ में प्रवचन कर रहे थे एक जगह, तो व्यक्ति आया, हाँ भाई परमात्मा की शरण में जाना चाहिए। हमने कौन? वही परमेश्वर। हमने कौन? वही परमपिता। <laughs> बड़ा स्टाइल से बोला, हमने कौन? विष्णु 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 विष्णु। वो समझ में आ गया कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं। ऐसे घुमाते रहते हैं, पर हम उस पर, उस, हम सब भाई इकट्ठे होकर के उस परम पिता परमेश्वर परम परमेश्वर का ध्यान करेंगे और ये नहीं बताते किसका ध्यान करेंगे। तो हमें एकदम स्पष्ट समझ में आना चाहिए वो परम पिता परमेश्वर परमात्मा कौन है सानू? श्री कृष्ण। Good boy. शास्त्रों के अनुसार उसको परमात्मा के रूप में वर्णित किया जाता है, उसको मतलब कृष्ण भगवान को। जिस गुण के द्वारा वे परम होते हैं अब उसका वर्णन किया जा रहा है। क्यों परमात्मा कह रहे हैं? नियामक के रूप में वे तीनों जगत में प्रवेश करते हैं और सबको आधार देते हैं। नियामक का मतलब होता है कंट्रोलर। ये तो आपने कल ही सुन लिया था, हृदय में बैठे हुए सबको स्मृति दे रहे हैं, ज्ञान दे रहे हैं और विस्मृति दे रहे हैं। अब सारी व्याख्या हम कल पहले कर चुके हैं। तो ऐसा नहीं कि भगवान आ गए और उन्हें कुछ पता ही नहीं कि क्या हो रहा है और लोग कर रहे हैं और उन्हें कुछ मतलब उनको उनके हाथ के बाहर जा रहा है सब कुछ, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ उनके कंट्रोल में है। बहुत अच्छा महाराज जी बहुत अच्छा बात बोलते हैं, बहुत सुंदर। परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जी कह रहे थे, कह रहे थे कि हमसे कहा गया कि भगवान क्या कर रहे हैं, क्या कंट्रोल है भगवान का, देखो इतना गड़बड़ हो रहा है। महाराज बहुत सुंदर उत्तर दिए, कह रहे हैं देखो भगवान का ऐसा कंट्रोल है कि चाहे कितना भी बड़ा डकैत हो लेकिन इस जगत से बाहर कुछ लेके जा नहीं सकता। कितना बड़ा सुंदर कंट्रोल है ना, कितना ही बड़ा हीरो हो, कितना बड़ा चोर हो, लेकिन इस धरती के बाहर तुम कुछ नहीं लेके जा सकते, सब यहीं छोड़ के जाना पड़ता है, है ना कंट्रोल भगवान का।
सभी को आधार दे रहे हैं। ये आपने व्याख्या सुन लिया था ना, चंद्रमा इत्यादि के द्वारा। सभी को आधार देने और संरक्षण देने का कार्य एक बद्ध जीव को इंगित से एक बद्ध जीव इंगित नहीं होता है, क्योंकि वह ऐसा कार्य नहीं कर सकता है। ये तो आप भी मैंने बताया था ना आप लोगों को, हम लोग किसी को संरक्षण दे रहे हैं, हम किसी के आधार हैं, कोई भी नहीं, और कोई भी बद्ध जीव किसी का आधार नहीं है। तो एकदम स्पष्ट है कि परमात्मा बद्ध जीव नहीं है, ठीक है। यह मुक्त जीव को भी इंगित नहीं करता है, क्योंकि उसका तो भौतिक जगत से कभी भी कोई भी संपर्क नहीं होता है। विजय प्रभु, दोनों बातें समझ में आ गई? बद्ध जीव, माइक दीजिए, मुझे सामने बैठा है, फंस गया बेचारा। चलो कुणाल को देते हैं, कुणाल को दीजिए। कुणाल ये बताइए कि बद्ध जीव परमात्मा क्यों नहीं बन सकता? बद्ध जीव, ओनली बद्ध जीव, यस
क्योंकि प्रभु जी बद्ध जीव कभी किसी का आधार नहीं बन सकता और सृष्टि में प्रवेश करके उसका पालन नहीं कर सकता।
यस यस, वो कभी नहीं कर सकते ऐसा। हम हर तरह से भगवान पे आश्रित हैं। अच्छा, प्रेम कृष्ण प्रभु, मुक्त जीव तो कर सकते हैं ना, मुक्त जीव तो आपने बताया था सब कुछ कर सकते हैं, तो क्या परमात्मा नहीं बन सकते? क्यों नहीं बन सकते बताओ माइक पे? नहीं तो बोल दिया आपने, ऐसे ही बस नहीं बोल दिया। क्यों नहीं? अभी क्या पढ़ा मैंने बताया, मुक्त जीव जो नित्य सिद्ध है वही वही पर, उनको ही परमात्मा बना दो, भगवान को आने की क्या जरूरत है? माइक पे बताओ, माइक पे बताओ, गलती हुई सब लोग सुनेंगे, बोलो।
उनके पास एबिलिटी नहीं है कि वो बन सके।
अभी क्या पढ़ा आप? इनको कुछ खिलाओ भाई, कुछ खिलाओ पिलाओ, सूख गए। अभी क्या पढ़ा? वह तो कभी इस भौतिक जगत से मतलब ही नहीं रखते, इसलिए उनका यह कहना कि वह प्रवेश करेंगे परमात्मा बनेंगे, कोई मतलब ही नहीं। कोई बात, अब समझ में आ गया? अब बताओ क्यों नहीं बन सकते परमात्मा?
क्योंकि वो भौतिक जगत में कभी प्रवेश नहीं करते।
हाँ, आप उनको मतलब ही नहीं। कदाचित कभी वो आते हैं किसी लीला, भगवान की लीला के लिए, वो एक अलग बात है, लेकिन परमात्मा बन करके सबको आधार प्रदान करें वह सब नहीं कर सकते। ठीक, तात्पर्य इस श्लोक का भाव, हाँ प्रश्न, हाँ,
प्रश्न आया है कि क्या भगवान से जीव नहीं आए हैं, किससे आए हैं?
भगवान से जीव नहीं आए हैं। देखिए कई बार शरीर, मैंने इसको कई बार समझाया है, हम लोगों को यही सब भाषा समझ में आती है, उत्पत्ति, शरीर, इनका प्रयोग किया जाता है ताकि हम समझ सकें। जीव भगवान से आया है तो आप कहोगे कि भगवान से कब आया है, लेकिन ऐसा नहीं है। वेदांत सूत्र में एकदम स्पष्ट लिखा है कि जीव और भगवान दोनों ही अनादि हैं। और भगवान ने गीता में भी बोला है, विद्धि अनादि प्रकृतिम पुरुषम चैव विद्धि अनादि उभावपि। तुम प्रकृति यानी कि भौतिक प्रकृति और पुरुष यानी कि जीव को दोनों को ही अनादि जानो। आप ये कभी नहीं कह सकते कि प्रकृति कब आई। इसीलिए जैनियों का सिद्धांत जो है कि जो भगवान आध्यात्मिक है उनसे भौतिक कैसे प्रकृति आई, ये गलत है। भगवान की अचिंत्य शक्ति से भौतिक प्रकृति हमेशा से रहती है, तो इसलिए भगवान से आने का मतलब नहीं है। पॉइंट यह है कि नित्य रूप से जीव भगवान की शक्ति है और उन पे आश्रित है।
ये भगवान से आया है ये नहीं कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि वह हम भगवान के विभिन्न अंश हैं। और अब देखिए, इसीलिए हमने बहुत समय देकर व्याख्या करी थी कि अंश का मतलब ये नहीं है कि भगवान से कट के आया है, अपितु भगवान की शक्ति का कुछ अंश जीव में प्रकट होता है। ये बहुत व्याख्या किया था ना, परेशान किया था ना उस दिन मैंने, खूब कठिन कठिन फिलोसफी सिखाई थी कि नहीं सिखाया था, आपको याद है? बहुत सारे एग्जाम्पल दिए गए थे, समुद्र का, अग्नि का। तो यह नहीं सोचना चाहिए कि हमारी सृष्टि कभी हुई है, ये एक भाषा का उपयोग किया जाता है। जैसे हम बोलते हैं कृष्ण का शरीर, अब कृष्ण का शरीर नहीं है, भगवान कृष्ण और उनके शरीर में कोई भेद नहीं, उनका उनका विग्रह है। जिसे भगवान स्वयं बोलते हैं ऋषभ देव, इदम शरीरम मम दुर्विभाव्यम, ये मेरा शरीर समझना बड़ा मुश्किल, तो शब्द प्रयोग कर रहे हैं शरीर, लेकिन <coughs> उनका शरीर नहीं है, उनका विग्रह है होता है, उनमें आत्मा का और शरीर का भेद नहीं होता है। तो उसी अर्थ में हमको समझना होगा कि जीव सदा ही भगवान की शक्ति, अभी हमने पिछले श्लोक में पढ़ा था, वह भगवान का विभिन्न अंश है और वह शाश्वत है भगवान की ही तरह। क्यों कठिनाई आ रही है? क्योंकि हर जगह इस जगत में हम देखते हैं पापा थे, मम्मी थे, बच्चा था, फिर वह पापा मम्मी बना और फिर बच्चा हुआ। यानी कि इस जगत में हर वस्तु का हम आदि और अंत देखते हैं, तो इसलिए यह धारणा करना कि कोई अनादि है, ये बड़ा मुश्किल होता है। और वो अनादि व्यक्ति कोई और नहीं, आप भी हैं और भगवान भी हैं, लेकिन हमारी सत्ता भगवान से अलग नहीं है। ये समझ रहे हैं ना? इस जगत में भी हमने व्याख्या किया था, भोग करना है तो पूरी तरह भगवान पे आश्रित हैं, और आध्यात्मिक जगत में तो आश्रित है ही भगवान। इस श्लोक का भाव कठोपनिषद तथा श्वेताश्वतर उपनिषद में अत्यंत सुंदर ढंग से व्यक्त हुआ है। वहां यह कहा गया है कि असंख्य जीवों के नियंता, जिनमें से कुछ बद्ध हैं और कुछ मुक्त हैं, एक परम पुरुष हैं जो परमात्मा है। उपनिषद का श्लोक इस प्रकार है, नित्यो नित्यानाम चेतनस चेतना नाम। आगे का श्लोक है एको बहुनाम यो विदधाति कामान। बहुत सारे नित्य हैं, शब्द क्या है यहाँ पे? नित्य मतलब शाश्वत, जीव बहुत सारे हैं, सॉरी नित्यानाम, नित्यानाम मतलब बहुत सारे जो जीव हैं उनमें एक नित्य है। कौन वो नित्य है? भगवान परमात्मा। चेतनस चेतना नाम, बहुत सारे चेतना वाले व्यक्ति हैं, हम सब चेतना से युक्त हैं, लेकिन उनमें एक मुख्य चेतना वाला है, वो है भगवान। और एको बहुनाम यो विदधाति कामान, वो अकेले ही सभी की इच्छाओं को पूर्ण कर रहे हैं, चाहे वो भोग की इच्छा हो, चाहे वो मुक्त होने की इच्छा हो। ये समझ में आ रहा है? आज छोड़ूंगा तभी जब तीसरा श्लोक होगा, ठीक है ना? मतलब दूसरा श्लोक भी हो जाएगा तभी, पहले से तैयार रहिएगा, घड़ी मत देखना। सारांश यह है कि बद्ध तथा मुक्त दोनों प्रकार के जीवों में से एक परम पुरुष भगवान है, जो उन सबका पालन करता है और उन्हें कर्मों के अनुसार भोग की सुविधा प्रदान करता है। ये तो क्लियर है? बद्ध जीव हैं कुछ, मुक्त जीव हैं, और उनके श्रेष्ठ कौन है? कौन है राजकुमार श्रेष्ठ?
भगवान श्रेष्ठ है। और हम भगवान बन सकते हैं क्या थोड़ी मेहनत करें तो? एकदम क्लियर रहना चाहिए, कितनी भी मेहनत कर रहे हैं हम भगवान नहीं बन सकते। क्या बन सकते हैं? भगवान के सेवक। और एक्चुअली सेवक हम हैं ही पहले से। क्लियर? ठीक। वह भगवान परमात्मा रूप में सबके हृदय में स्थित हैं, स्पष्ट है। प्रेम कृष्ण प्रभु परमात्मा कौन है? वो भगवान तो हैं, मतलब वही वही चालू हो गए। परमात्मा कौन है? भगवान। कौन? परम पिता। अरे कृष्ण। ये एकदम क्लियर रहना चाहिए। ये आप लोगों को बहुत क्लियर है, लेकिन हमारे रिश्तेदार हैं, वो बेचारे वृद्ध हो गए, और अमेजिंग है कि वो सोलह माला भी कर रहे हैं, लेकिन एक मलाल रह गया कि हमें आज तक कोई बताया नहीं कि ईश्वर कौन है। मुझे इतनी हँसी आ रही थी, हमने कहा भाई उसी ईश्वर का आप अट्ठाईस हजार बार नाम जप कर रहे हो, आपको यही नहीं समझ में आया कि ईश्वर कौन है। अरे वो गीता में एकदम स्पष्ट लिखा है, बाप कौन है? कृष्ण बाप है, एकदम स्पष्ट है। हमें बताया नहीं ईश्वर कौन है। तुमको बता तो ईश्वर खुद बता रहा है कि मैं ईश्वर हूं, और कौन आगे बताएगा बताइए? गूगल आगे बताएगा? <coughs> क्या क्या बुद्धि है लोगों की। जो बुद्धिमान व्यक्ति उन्हें समझ सकता है वही पूर्ण शांति लाभ कर सकता है, अन्य कोई नहीं। क्यों? क्यों? क्योंकि जब हम कृष्ण की सेवा करना शुरू करते हैं तभी हृदय में हम ठंडक प्राप्त कर सकते हैं। जब तक भोग करते रहेंगे, अपने आप को भगवान का कंप्यूटर समझते रहेंगे, कभी भी शांति प्राप्त नहीं हो सकती। ठीक है, आखिरी श्लोक आप लोगों की प्रसन्नता के लिए। यस्मात् अक्षरमतीतोऽहम्,
यस्मादक्षरमतीतोऽहम्।
मैं कुछ गलत बोल गया। यस्माक्षरमतीतोऽहम्
यस्मात्क्षरमतीतोऽहम्।
अक्षरादपि चोत्तमः
अक्षरादपि चोत्तमः।
अतोऽस्मि लोके वेदे च
ततोऽस्मि लोके वेदे च।
प्रथितः पुरुषोत्तमः।
प्रथितः पुरुषोत्तमः।
यस्मात् मतलब जो, क्योंकि क्षरम अतीतो, क्षर मतलब बद्ध जीव, तो क्योंकि मैं बद्ध जीव से भी अतीत यानी कि श्रेष्ठ हूँ। अक्षरादपि च उत्तमः, जो अक्षर हैं, जो मुक्त जीव हैं, उनसे भी मैं श्रेष्ठ हूँ। मैं मतलब भगवान कृष्ण। अतो अस्मि लोके वेदे, इसलिए मुझे, लोके का यहाँ पे अर्थ क्या हुआ पुराणों में? वेद मतलब वेद में, प्रतितः का अर्थ प्रभुपाद क्या लिख रहे हैं यहाँ पे? विख्यात हूँ पुरुषोत्तम के रूप में। समझ में आ गया? पुरुष जीव है लेकिन वह उत्तम पुरुष नहीं है। क्लियर समझ में आ रहा है? यस्मात् अक्षरम अतीतो हम अक्षरादपि चोत्तम। अब कहेंगे स्पष्ट समझ में, चूँकि, क्योंकि मैं भगवान कृष्ण बद्ध जीव और मुक्त जीव दोनों से ही श्रेष्ठ हैं। मुक्त जीव मतलब नित्य सिद्ध पार्षद उनसे भी श्रेष्ठ हैं। इसलिए लोके मतलब पुराण में और वेदों में मैं पुरुषोत्तम के रूप में विख्यात हूँ। मैं का मतलब भगवान कृष्ण। ये सब स्पष्ट समझ में आ रहा है। और इसको जान के व्यक्ति क्या करने वाला है? उन भगवान पुरुषोत्तम की ही सेवा वह करेगा, भगवान की भक्ति करेगा। एकदम क्लियर समझ में आ रहा है कि मैं भगवान का अंश हूँ, जीवभूत अवस्था में हूँ, बद्ध जीव हूँ, भगवान की सेवा करूँगा तो भगवान की कृपा से मुझे उनका पार्षदत्व प्राप्त होगा। पार्षदत्व मतलब भगवान के हम एसोसिएट बन जाएँगे आध्यात्मिक जगत में और हमेशा हमेशा के लिए सुखी हो जाएँगे। ये एकदम क्लियर रहेगा, ठीक ठीक भक्ति करेंगे तो बड़ी आसानी से भगवान के पार्षदत्व प्राप्त हो जाएगा। भगवान इसके लिए हमारी स्वयं मदद करेंगे और इसको आप <clears throat> यदि कल क्लास में आए तो आप दो श्लोकों में सीख जाओगे। <clears throat> क्योंकि मैं क्षर तथा अक्षर दोनों से परे हूँ, दोनों के परे हूँ, और चूँकि मैं सर्वश्रेष्ठ हूँ, अतएव मैं इस जगत में तथा वेदों में परम पुरुष के रूप में विख्यात हूँ। प्लीज़ आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे संसार का मतलब क्या है? वेद तो फिर हाँ पुराण, आप समझ रहे ना, क्योंकि फिर वेद और अलग अलग वेद और एक ही बात को दो बात क्यों बोलेंगे? लोकी और वेद का अगर वेद हुआ तो ऐसा ही नहीं है। वेद भगवान से सीधा आया है और वेद के अनुगत में, अभी आप प्रभुपाद का टीका देखेंगे, वेद के अनुगत में जो पुराण इत्यादि लिखे गए हैं उनमें भी भगवान का ही वर्णन है। अभी श्लोक तो मुझे याद नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा उसका ट्रांसलेशन याद है कि वेद रूपी माँ कहती है कृष्ण भगवान है, और फिर उपनिषद रूपी बहन कहती है कि कृष्ण भगवान है, और पुराण रूपी भैया भी कहते हैं कि कृष्ण भगवान है। बहुत सुंदर श्लोक है, चैतन्य चरितामृत में शायद कहीं पे आया है ऐसे, या रूप गोस्वामी जी कहीं लिखे हैं ऐसे, बहुत सुंदर श्लोक है। हाँ कहीं तो मैं देखा उसको, बहुत सुंदर श्लोक है। हर व्यक्ति यही कह रहा है, <clears throat> सारे, हर व्यक्ति का मतलब पान वाला नहीं, हर व्यक्ति का मतलब है सारे शास्त्र कह रहे हैं कि कृष्ण भगवान, और विख्यात अगर भगवान है और कोई नहीं जान रहा है तो उसकी प्रॉब्लम है, भगवान की प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है। <clears throat> Gita <clears throat> Gita Bhushan टीका। पुरुषोत्तम शब्द की व्याख्या करते हुए भगवान अपने स्वभाव का वर्णन कर रहे हैं, और भगवान का स्वभाव क्या है? वह उत्कृष्ट है बद्ध जीवों से भी और नित्य सिद्ध मुक्त पार्षदों से भी। उत्तम अर्थात उत्कृष्टतम, लोके अर्थात वह शास्त्र जो मनुष्यों के द्वारा रचित हैं, स्मृति ग्रंथ। लोक अर्थात जो वेदों के अर्थ का प्रकाशन करता है।
एक बात आपको समझना होगा, कुछ संप्रदाय हैं जो कहें हम पुराण पे विश्वास नहीं करते, हम केवल वेद की मानते हैं। तो अगर तुम वेद मानते हो तो भगवान क्या कह रहे हैं, मैं वेद में भी व्याख्यात हूँ। और हमें समझना चाहिए कि पुराण क्यों प्रमाणिक हैं, क्योंकि वेद की शिक्षा को ही वह प्रकाशित करते हैं। वेद का अर्थ बड़ा गुह्य है, समझ नहीं आता है। इस कारण से वेदव्यास जी ने ही पुराण लिखे हैं। जब लिखा गया कि <clears throat> यहाँ क्या लिखा जा रहा है, <coughs> प्रभुपाद क्या कह रहे हैं, आ, टीका में क्या लिखा, मनुष्य को द्वारा रचित हैं। तो वह मनुष्य भी ऐसा नहीं है हमारी तरह, तुम्हारी तरह, मतलब हम आपकी तरह वो पीएचडी करने वाला के लिए लिख दिया हो ग्रंथ। वो आचार्य हैं, उनकी इंद्रियाँ पूरी तरह से पूर्ण हैं। और हमने सुना था स्वयं भगवान बादरायण वेदव्यास के रूप में इसकी रचना कर, इसमें कोई त्रुटि नहीं होती है। एक बार भरतपुर में मैं गीता वितरण कर रहा था, एक बुढ़ा बाहर आया, <laughs> मुझे अभी भी याद है, बोला अरे ये क्या पढ़ रहे हो तुम, ये तो कोई भी लिख सकता है, ये गीता तो कोई भी लिख सकता है। तो मैं, ये तो किसी इंसान ने लिखी है, कोई भी लिख सकता है। तो हमने कहा आप ही लिख दीजिए फिर। तो एकदम से चौंक गया, है क्या बात कर रहे हो? मैंने कहा आप कह रहे हो कोई भी लिख सकता है, तो आप भी ये गीता लिख दीजिए और देखते हैं आपकी गीता कौन पढ़ता है। लिख सकता है कोई? कोई नहीं लिख सकता ऐसा, ये अपौरुषेय ज्ञान है। तो जो वेदव्यास जी ने ग्रंथ लिखे हैं वह हमारी तरह कल्पना में नहीं लिखा गया है। हम कुछ लिखेंगे तो कल्पना करके सोचते हैं, ऐसे लिख रहे हैं। वैसे मुझे याद है, मैं स्कूल में एक बार ऐसे लिखने के लिए बोला गया था, तो मैं ऐसे सोचने लगे राजीव गांधी का जो मर्डर हुआ उस पर मैंने ऐसे लिख दिया। मैं वहाँ पे था क्या? वहाँ पे नहीं था। यही सोच रहा हूँ मैं कि एक, एक मैं वहाँ पे पहुँच गया हूँ और भीड़ है और एक आतंकवादी आया और तो ऐसे करके सारी कल्पना लिख देते हैं और उसको अच्छा भी माना कि हाँ आपने अच्छा ऐसे लिखा है, लेकिन वो पूरी कोरी कल्पना है। लेकिन इसका इस प्रकार से श्रील व्यासदेव जी नहीं लिखे। ये बहुत ध्यान दीजिएगा इस बात को आप। स्पेशली श्रीमद् भागवतम उनकी समाधि भाषा है, समाधिस्थ होकर के भगवान की लीलाओं का वर्णन करते हैं। और आपने सुना भी था जिसके हृदय में प्रेम होता है, लीला स्फुरित होती है, तो उस प्रकार से उन्होंने श्रीला <coughs> श्रीमद् भागवतम का वर्णन किया है।
उससे पहले वाले को समाधि।
ओ, मुझे लग रहा था ये प्रश्न आ ही जाएगा, आप लोग बड़ा कनेक्टेड है परमात्मा से। अभी मैं बोलते हुए सोच रहा था कि क्या वह समाधि भाषा है या नहीं, <coughs> उसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन वह पुराण भी पूरी तरह परफेक्ट नहीं, तो आप प्रवचन में सुन चुके हो, क्योंकि अन्य पुराणों को लिखने के बाद भी उसमें भगवान की कीर्ति का उस प्रकार से वर्णन नहीं हुआ जैसा कि श्रीमद् भागवतम में एक्सक्लूसिवली हुआ है। लेकिन श्रीमद् भागवतम के संबंध में तो टीका मैं एकदम स्पष्ट दिखाऊं समाधि भाषा। और भग और नारद जी, आपको याद, आपको मैंने पढ़ाया था, नारद जी बोले थे कि आप भगवान के अवतार हैं, आप भगवान की लीला को देख सकते हैं। याद आ रहा है? आप बैठ करके भगवान की लीला का स्मरण करें और उसके बाद स्मरण का मतलब दर्शन करें और फिर उसको लिखें। याद है ना, पढ़ाया गया था इस बात को। तो ये बाकी का हम नहीं कह सकते, लेकिन इसमें स्पष्ट लिखा है। और बाकी पुराण भी जानते हो उसका उद्देश्य क्या है, लोगों को क्रमशः विकास करने के लिए। लेकिन श्रीमद् भागवतम पूरा परफेक्ट ग्रंथ है, तो उसका अध्ययन करना चाहिए। <coughs> वेद में यह कहा गया है, जैसे एक सिंपल बात सोचिए, एक प्रश्न, क्या जब भगवान कृष्ण भगवत गीता को अर्जुन को बोल रहे थे, क्या व्यासदेव जी वहीं बैठे थे? क्यों भाई? अब समझ में आया कि समाधि भाषा है कि नहीं? वहीं से बैठे बैठे वो सारा देख रहे हैं और उसके बाद उसको एज it is लिख दे रहे हैं। भगवत गीता भी समाधि भाषा हुई ना। मेडिटेशन के द्वारा भगवान ने पूरा देख लिया, अपनी दिव्य दृष्टि से देख लिया कि भगवान क्या बोल रहे हैं और यथावत उसको प्रस्तुत कर दिया। इसलिए दिव्य ग्रंथ है। तावत एष संप्रसादोस्मात् शरीरात् समुत्थाय परम ज्योति रूपम संपद्य स्वेन रूपेणाभिनिष्पद्यते स उत्तमः। शरीर से निकलकर परमात्मा का प्रवेश निराकार ब्रह्म ज्योति में होता है, तब वे अपने इस आध्यात्मिक स्वरूप में बने रहते हैं। यह परमात्मा ही परम पुरुष कहलाता है। ये क्यों कोटेशन दिया गया है? ये दिखाने के लिए कि उपनिषद जो वेदों का अंश है उसमें भगवान का वर्णन हुआ है परमात्मा के रूप में। ठीक, इसका अर्थ यह हुआ कि परम पुरुष अपना आध्यात्मिक तेज प्रकट करते तथा प्रसारित करते रहते हैं और यही चरम प्रकाश है। ये सब व्याख्याएं उसी लिए दी गई हैं कि परमात्मा का वर्णन वेद में हुआ है, जो भगवान बोल रहे हैं उसको वो पुष्ट कर रहे हैं। स्मृति ग्रंथों में भी परम पुरुष का गुणगान इस प्रकार हुआ है। पुराण में तैर विज्ञापितः कार्यस्तु भगवान पुरुषोत्तमः अवतीर्णो महायोगी सत्यवत्याम पराशरात। वे परम भगवान पराशर ऋषि के द्वारा सत्यवती के गर्भ में प्रकट हुए। तो यहाँ भी शब्द पुरुषोत्तम है, तो इसमें कोई संदेह नहीं करना चाहिए। स्कंद पुराण की उक्ति है कि स्वयं भगवान ही वेद व्यास परे और उन्होंने इस हम्म, सारे ग्रंथों को लिखा है और इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तात्पर्य प्रभुपाद जी का, भगवान कृष्ण से बढ़कर कोई नहीं है, न बद्ध जीव न मुक्त जीव। इसकी व्याख्या हम लोग कर ही रहे हैं। अतएव वे पुरुषोत्तम है। अब यह स्पष्ट हो चुका है कि जीव तथा भगवान व्यष्टि हैं। मतलब व्यष्टि का मतलब क्या है? इंडिविजुअल हैं, यानी कि मुक्त होने के बाद भी जीव भगवान नहीं बनता है, वह उनकी सेवा में लगता है। यस, अंतर इतना है कि जीव चाहे बद्ध अवस्था में रहे या मुक्त अवस्था में, वह शक्ति में भगवान की अकल्पनीय शक्तियों से बढ़कर नहीं हो सकता है। इसको मैंने पहले भी व्याख्या किया था कि बृहद भागवत अमृत में सभी वैकुंठ के पार्षदों का जो शरीर है, सभी तो नहीं कह सकता, लेकिन काफी सारे वैकुंठ पार्षदों का शरीर जो है वह भगवान के रूप जैसा होता है। लेकिन और उनके पास भगवान जैसी शक्तियां भी होती हैं, लेकिन फिर भी वो जानते हैं कि भगवान स्वामी हैं, भगवान विशेष शक्ति वाले हैं, वो सेवक हैं और भगवान स्वामी हैं। ये बात हमने बताया था ना। आप गोप कुमार जी किसी वैकुंठ के पार्षद को देखे और सोचे वही भगवान है और उनको प्रणाम करना शुरू करिए तो क्या बोले, नहीं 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 नहीं, कार बंद कर लिया सर, नहीं नहीं मैं तो सेवक मात्र हूं। याद आ रहा है ना, बताया था। यस।
यह सोचना गलत है कि भगवान तथा जीव समान स्तर पर हैं या सब प्रकार से एक समान हैं। इनके व्यक्तित्वों में सदैव श्रेष्ठता तथा निम्नता बनी रहती है। उत्तम शब्द अत्यंत सार्थक है, भगवान से बढ़कर कोई नहीं है। एकदम स्पष्ट समझ में आ रहा है? यस। अब देखिए, लोग ऐसी मूर्खतापूर्ण व्याख्या करते हैं। यही अब पास में आप जानते हो लीला हुई थी कालिया की। तो जब <laughs> कालिया ने भगवान को लपेट लिया और भगवान तो अब जानते हो लीला कर रहे हैं कि मतलब सब लोग को लगे कि अरे मेरे बच्चे को पकड़ लिया, सब लोग घबराए ऐसे करके। तो वो क्या कहते हैं, देखो क्या व्याख्या है कि जब कालिया ने भगवान को पकड़ लिया तब भगवान ने ध्यान करना शुरू किया, तपस्या करना शुरू किया, और ये मजाक के लिए नहीं बोला, वाकई। और तब उनको शक्ति प्राप्त हुई और वो कालिया पे विजय प्राप्त कर ली। उनको बोलो तुमको कोई अगर अजगर पकड़ ले तो तुम कोई तपस्या कर पाओगे? बताओ, कोई किसी को अजगर पकड़े तपस्या करेगा और कितनी देर तपस्या कर पाएगा कि उसने शक्ति प्राप्त हो जाए? एकदम निरर्थक व्याख्या, और एकदम निरर्थक व्याख्या, एकदम निरर्थक व्याख्या है। तो इस प्रकार से जो कोई भी व्यक्ति भगवान कृष्ण को एक सामान्य व्यक्ति मानता है, प्लीज ध्यान दीजिएगा, उसको कभी सिद्धि प्राप्त नहीं हो सकती, चाहे वह कुछ भी कर ले। मैं फिर से रिपीट करूँगा इस बात को, जो व्यक्ति भगवान कृष्ण को सामान्य व्यक्ति मानता है वो चाहे कुछ भी कर ले, उसे कुछ भी प्राप्त नहीं होगा, कुछ भी कर ले। और ये क्या मैं बोल रहा हूं, इतने इतने आप कॉन्फिडेंस से कैसे बोल रहे हैं? मोघ आशा, मोघ कर्माणो, मोघ ज्ञान विचेतसः राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृति मोहिनीम श्रिता। बड़ा स्पष्ट भगवान नवे अध्याय में बोलते हैं। कोई आशा, मोघ आशा मतलब मुक्त होना चाहता, <clears throat> कर्म की आशा मतलब स्वर्ग चाहता है, ज्ञान की आशा मतलब निर्विशेष में ब्रह्म में मिलना चाहता, कुछ भी नहीं मिलेगा अगर कृष्ण को समान व्यक्ति मान लिया। इस अपराध से व्यक्ति को सदा बचना चाहिए। आप लोग तो डिवोटी हैं, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता इस बात से बहुत सतर्क रहना चाहिए। कृष्ण समान व्यक्ति नहीं है। आप जरा यूट्यूब पे देखेंगे कभी कितने सारे वीडियो हैं, कृष्ण कैसे मरे, इनको तीर कैसे लगा, उनका शरीर कहाँ छूटा, ये सब नरक के कैंडिडेट हैं। खुद भगवान बोले राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृति मोहिनी, मोहित हैं। समझ रहे हैं ना मेरी बात? बहुत सीरियसली लोग मुझसे ऐसे प्रश्न करते हैं, भगवान को कैसे मारा, भगवान कैसे मरे, ये सब कभी भूल के भी ये सब सोचना नहीं चाहिए। और जिसको डाउट हो तो ग्यारहवें स्कंद का मैं समझता हूँ तीसवां अध्याय या इकतीसवां अध्याय पढ़ सकते हैं। स्प-, <coughs> स्पष्ट लिखा है <coughs> कि जरा ने भगवान के जो तीर मारा था वो लगा नहीं था, साइड से टच करके चला गया था। फिर जरा आता है, भगवान एकदम थरथरा रहा था, कांप रहा होता, भगवान कहते कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तो मैं स्वर्ग भेज देते हैं जरा को। और फिर भगवान का विमान आता है, भगवान बैठ करके चले जाते हैं।
तो इसलिए कभी नहीं सोचना चाहिए कि कृष्ण एक समान व्यक्ति गए काम से फिर कुछ नहीं मिलेगा। आप लोग सब डिवोटी हैं, लेकिन मैं प्रवचन की दृष्टि से बोल रहा हूँ बात। लोके शब्द पौरुष आगम यानी स्मृति शास्त्र में उसके लिए आया है। आप समझ में आ गया प्रभात बता रहे हैं ना इस बात को? संसार मतलब इस संसार में जो स्मृति ग्रंथ है, उनमें इस व्याख्या है। जैसा कि निरुक्ति कोश में पुष्टि की गई है, लोकयते वेदार्थ अनेना, वेदों के प्रयोजन स्मृति शास्त्रों में विवेचित हैं। ये भी समझाया गया था कि वेद का अर्थ बहुत मुश्किल होता है, पुराण के द्वारा उस अर्थ पे प्रकाश डाला जा रहा है, इसलिए आलोक समझते हैं। आलोक का अर्थ क्या होता है? आलोक समझता है कोई व्यक्ति? आलोक नहीं प्रकाश देना, ठीक? अब वही बात तो यहाँ पे ले लीजिए, आलोक से आ हटा दीजिए तो लोक, उसका लोक ग्रहण कर लीजिए, यानी कि वेद पे जो आलोक डालता है उसको लोके कहा जा रहा है, उसको पुराण कहा जा रहा है। वेद के अर्थ पे जो क्लियर नहीं हो रहा है उस पे जो प्रकाश डाल रहे हैं वो पुराण कहा जा रहा है, ठीक। भगवान के अंतर्यामी परमात्मा स्वरूप का भी वेदों में वर्णन हुआ है। निम्नलिखित श्लोक वेदों में छांदोग्य उपनिषद में आया है, इसको भी हमने पढ़ लिया था, मैं फिर से बस पढ़ रहा हूं। तावदेश संप्रसादो अस्मात् शरीरात समुत्थाय परम ज्योति रूपम समपद्य स्वेना रूपेणाभिनिष्पद्यते स उत्तमः पुरुषः। शरीर से निकलकर परम आत्मा का प्रवेश निराकार ब्रह्म ज्योति में होता है। परमात्मा का मतलब दोनों को जोड़ के लीजिएगा, परमात्मा। तब वे अपने उस आध्यात्मिक स्वरूप में बने रहते हैं। यह परमात्मा ही परम पुरुष कहलाता है। इसको बहुत अगर आसानी से समझें, भगवान आध्यात्मिक जगत में है, ब्रह्म ज्योति है, भौतिक जगत है। भगवान अपने आप को परमात्मा के रूप विस्तारित करते हैं जब तक ये जगत रहता है एक मेले की तरह। फिर जब ये जगत समाप्त हो जाता है तो भगवान वापस अपने धाम में चले जाते हैं। ठीक, यस। इसका अर्थ यह हुआ कि परम पुरुष अपना आध्यात्मिक तेज प्रकट करते तथा प्रसारित करते रहते हैं और यही चरम प्रकाश है। इस परम पुरुष का एक स्वरूप है अंतर्यामी परमात्मा। ये आप जानते हैं उनका नाम क्या है? मैंने जानबूझ के प्रश्न किया था, उनका नाम है क्षीरोदकशायी विष्णु, जो कृष्ण के विस्तार हैं। <laughs> इसीलिए जानबूझ के पूछा था मैंने। आप जानते हो कृष्ण और उनके पास चार भगवान विष्णु के, बलराम जी, बलराम जी से चार विष्णु, फिर उसके बाद बहुत सारे एक्सपेंशन, उसके बाद महाविष्णु, महाविष्णु यानी कारणोदकशायी विष्णु, फिर उनसे गर्भोदकशायी विष्णु और फिर क्षीरोदकशायी विष्णु। ठीक है, और कृष्ण भी कह सकते हो, कृष्ण ही है लेकिन उनके विस्तार है। भगवान सत्यवती तथा पराशर के पुत्र रूप में अवतार ग्रहण कर व्यासदेव के रूप में वैदिक ज्ञान की व्याख्या करते हैं। इसके हम लोग चर्चा कर चुके हैं। कोई प्रश्न किसी भक्त का है? चेक करता हूं। <coughs> परमात्मा ने, अरे दिख नहीं रहा मुझे।
तो कोई प्रश्न नहीं है? नहीं। हाँ आप दिख रहा है। इंग्लिश में प्रश्न कर रहे हैं, इतना लंबा इंग्लिश नहीं आती मुझे। स्क्रीन फ्रीज, अच्छा वो हो चुका है। क्या जीव भगवान से नहीं आता, इसकी व्याख्या कर चुके हैं? नहीं करते हैं। और क्या है? कोई कह रहा है कि भगवान के जीव भगवान की सेपरेट एनर्जी है, विष्णु स्वरूप एक्सपेंशन जैसे आपने पहले बताया था, उसकी और व्याख्या कर सकते हैं। एक बार फिर से हम रिपीट करते हैं, इस व्याख्या को हमने पहले भी किया था कि बहुत सारे जीव हैं और वो अलग-अलग दिखते हैं क्योंकि वाकई वो अलग हैं, है ना अनुपम? मैं क्लास दे रहा हूं ना, मैं क्लास दे रहा हूं ना, और आप सुन रहे हैं, क्या मैं अपने को ही क्लास दे रहा हूं? ये नहीं है, ठीक। तो यानी कि जीव अलग-अलग दिख रहे हैं, आप अलग दिख रहे हो, प्रेम कृष्ण प्रभु अलग दिख रहे हैं, समुद्र अलग दिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग वाकई अलग हैं। विजय, आप, आप शुभ कृष्ण दास हैं? नहीं है। मैं विजय हूं, हम दोनों अलग हैं। कृष्णा समझ में आ रहा है, राजकुमार? लेकिन भगवान के लिए संभव है कि वो अपने कोई क्लास दे सकते हैं। वो एक ही समय में अपने आप को विस्तारित करते हैं, शिष्य के रूप में कर सकते हैं, शिष्य के रूप में वो खुद, खुद ही गुरु भी बन सकते हैं और खुद अपने आप को ही क्लास दे सकते हैं। समझ रहे हैं? <coughs> जैसे कि, अ, ब्रह्म विमोहन लीला में हम देखते हैं, वो खुद ही ग्वाल बाल बन जाते हैं, खुद ही वह बछड़ा बन जाते हैं और खुद ही अपने आप को हाँकते हैं। ये समझ में आ रहा है विजय? आपको समझ में आ रहा है? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। <laughs> बड़ा अद्भुत है, भगवान खुद ही अपने को विस्तारित करते हैं, वही बछड़ा बन रहे हैं, वही डंडी भी बन रहे हैं। आपको पता होना चाहिए जो डंडी थी वह भी भगवान विष्णु थी। सब, हाँ, सब बंदर बने थे, पता नहीं ये शायद बंदर बन, नहीं, बन, बंदर को थोड़े लेके गए थे ब्रह्मा जी। अच्छा, लिटिल कृष्णा दिखाया था, अच्छा ठीक ठीक। अतोस्मी लोके वेदचा। ये डंडी बने थे लेकिन बंदर बने थे मुझे पता नहीं कि बंदर ब्रह्मा नहीं, सब में तो उनको जो लोग चुराए गए थे वो बने थे ना, पता नहीं, मैंने ध्यान नहीं, बंदर, बंदर को नहीं लेके गए थे, बछड़े और ग्वाल बाल लेके गए थे। चलो अब उसको वैसे बन भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वैसे पॉइंट is that कि ग्वाल बाल गायब हुए थे तो उनकी, उनकी छड़ी भी तो गायब थी, तो छड़ी के रूप में भी भगवान हो गए थे। तो बड़ा अद्भुत है। तो अपने, अपने को अपने हाथ से पकड़े हुए हैं, अपने को हाँक रहे हैं, तो लेकिन उसके बावजूद वह एक ही व्यक्ति रहते हैं। तो ये भगवान की अचिंत्य शक्ति से होता है, ठीक है। और इसकी व्याख्या हम लोग ने one, अ, 1.3.28 में जो सीरीज में लेक्चर्स हैं उनको आप सुन सकते हैं। इसमें ज़्यादा श्रुति माता पृष्ठा, बहुत सुंदर, श्रुति माता पृष्ठा दिशति भवद आराधन विधिम बड़े सब हो गए, स्कॉलर हो गए। यथा मातुर्वाणी स्मृत स्मृतिरपि तथा वक्ति भगनी पुराणाद्यये वा सहजनि निवहस्ते तदनुगा। अतः सत्यं ज्ञानम, अतः सत्यं ज्ञातम मुरहर भवान एव शरणम। मध्यलीला 22.6 लिख लीजिएगा, बहुत अच्छा है श्लोक। क्या कह रहे हैं? तो यही बात वही कह रहे हैं कि श्रुति शास्त्र जो है सब <clears throat> वो हमने श्लोक कोट किया तो उसको बोल दिया, उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। 22.6 कह रहे हैं गीता क्लास सुनकर जगत सुनसान लग रहा है, लेकिन इन सुनसान जगत में आप सुबह जप करने नहीं आते। <laughs> वैराग्य केवल गीता क्लास तक रहता है। मैं नाम नहीं बोल रहा हूं लेकिन डांट रहा हूं। इस सुनसान जगत में एक क्या कहते हैं उसको, फव्वारा है, और फव्वारा है भक्तों का संग। तो समय सुबह सुबह जप में आइए, लगता है इस जगत में फंस गया, लगता नहीं, वाकई फंसे हुए हैं। <coughs> इंद्रियों के साथ युद्ध चल रहा है, हाँ, और जब युद्ध करने जाए तो दो चार सैनिक साथ में होने चाहिए। तो इसलिए सुबह आइए, भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ, करने के अलावा मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। ये सब खाली कहने की बात है, मैं प्रार्थना के अलावा कुछ नहीं कर पा रहा। भगवान जो कुछ कह रहे हैं वो करना चाहिए। क्या करना है? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो सुबह आइए, ऐसा प्रश्न करेंगे तो डांट पड़ेगी। एक ऐसा नहीं चलेगा प्रभु जी मैं तो बहुत पतित हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकते? भगवान जो बोल रहे हैं हरे कृष्णा करने के लिए, करिए भक्तों के संग में, ठीक है। एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, जीव गोस्वामी कहते हैं कि हमें नम्रता का अर्थ क्या है? कहते हैं बहुत सिंपल, मैं पतित हूं लेकिन भगवान शक्तिशाली हैं। मैं पतित हूं <coughs> लेकिन भगवान बड़े कृपालु हैं, उनकी कृपा से मेरा उद्धार हो जाएगा। तो ऐसा नहीं कि बैठ गए हम कुछ कर नहीं सकते, सब भजन कर रहे हैं, आप भी भजन करिए, भगवान के पास चले जाएंगे। इसको अगले कल श्लोक में सीखेंगे। जीव भगवान तो नहीं बन सकता, पर क्या नित्यबद्ध जीव क्या कभी नित्य मुक्त जीव बन सकता है? नहीं नहीं, हम लोग ऐसे फालतू भजन कर रहे हैं। कैसे प्रश्न कर रहे हैं आप? <laughs> मतलब अगर हम भगवान के धाम हम जा ही नहीं सकते <coughs> तो फिर इतना सब डिस्कशन करने का मतलब क्या है? और मैंने पहले, अरे खैर मैं मजाक में उत्तर दे रहा हूं, बिल्कुल जा सकते हैं, क्यों नहीं जा सकते? <coughs> हम लोग कल व्याख्या कर रहे थे कि थोड़ा सा खोदेंगे इस डायरेक्शन में, थोड़ी सी भी भक्ति व्यक्ति करता है तो भगवान के पार्षद बन जाता है। अजामिल ने तो बारह साल ही भक्ति किया ना, कितने सारे लोग गए हैं, तो आप भी जाएंगे। अगर आप पहले जाना तो मेरा रिकमेंडेशन कर देना कि प्रभु जी ने कुछ बताया था, अगर मैं पहले पहुंच गया तो आपके रिकमेंडेशन कर दूंगा, है ना, ये अच्छा रहेगा। अ, क्या है, तीनों विष्णु को बताइए कहाँ कहाँ पे हैं। वन पॉइंट, अब इसको पूरी व्याख्या नहीं कर पाएंगे। 1.3.28 में खूब व्याख्या करिए है, भागवत अध्यापन ग्रुप में आप सीरीज से पढ़ लीजिएगा। One, one, Krishna is source of all incarnation, उसमें पूरा पढ़ाया गया है, तो उसको थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए। भक्ति योग प्रवचन में सुना था भगवान महाराज के, नहीं thank you, अच्छा है वो मुझे रेफरेंस दिया आपने। और कोई भक्त के यहाँ पे प्रश्न है? ठीक है, यहाँ पे रुकते हैं। तो आप ध्यान दीजिएगा, ये तीन श्लोकों का शास्त्र है।
Bhagavad Gita पंद्रह, सोलह, फिफ्टीन पॉइंट सोलह, सत्रह, अठारह, जिसमें नित्य बद्ध, नित्य मुक्त और भगवान का वर्णन हुआ है। ये वेदांत का सार है और इसको जानने से क्या फल होगा वो हम कल सुनेंगे। केवल इन तीन श्लोकों को जान लिया तो आपको सिद्धि ज़रूर प्राप्त होगी। कैसे होगी, इसकी व्याख्या के लिए आप लोग कल आइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय, श्रीमद् भगवद गीता की जय।